नमस्कार दोस्तों, Udaan IAS administrative academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। मेरा नाम रवि गोयल है। आज की इस वीडियो में हम CGPSC द्वारा आयोजित सिविल सर्विसेज एग्जाम 2020 के पेपर सेकंड पर चर्चा करेंगे, जो कि CSAT एप्टीट्यूड टेस्ट का पेपर है। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सेट ए का पेपर है ये। क्वेश्चन नंबर उनचालीस क्या लिखा हुआ है? नीचे दिए गए चार विकल्पों में से उस एक विकल्प को चुनिए जो तीसरे शब्द से ठीक उसी तरह जुड़ा हुआ है जिस तरह पहले शब्द से दूसरा शब्द जुड़ा हुआ है। एनालॉजी, सादृश्यता का प्रश्न है ये। जो भी संबंध इन दोनों शब्दों में है वही संबंध आपका यहां पे होना चाहिए। तो आप देख पा रहे हैं भूटान की करेंसी लिखी हुई है, तो यहां पे आप क्या बताएंगे? ईरान की करेंसी जो कि दिनार होती है। तो क्वेश्चन नंबर उनचालीस का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन देखिए, किसी एक खास कूट भाषा में फीचर को U V Z G F I V लिखा जाता है, इसी कूट भाषा में कैरेक्टर को क्या लिखा जाएगा? कोडिंग डिकोडिंग का प्रश्न है, देखिए किस प्रकार से हल होगा। F E A T U R E, feature, feature को क्या लिखा है? U V Z G F I V लिखा है। तो कोडिंग डिकोडिंग के प्रश्न को सॉल्व करने का सबसे अच्छा तरीका होता है आप नंबरिंग कर लीजिए। चलिए नंबरिंग करते हैं। ई का नंबर होता है छह, सॉरी एफ का नंबर छह, ई का नंबर हो गया फाइव, ए का हो गया वन, टी का हो गया ट्वेंटी, यू का हो गया ट्वेंटी वन, आर का हो गया एटीन और ई का हो गया फाइव। उसी प्रकार यहां पे नंबरिंग करिए, यू का क्या हो जाएगा ट्वेंटी वन, वी का ट्वेंटी टू, जेड का ट्वेंटी सिक्स, जी का क्या हो जाएगा सेवन, एफ का हो जाएगा सिक्स, आई का हो जाएगा नाइन और वी का हो जाएगा ट्वेंटी टू। अब आप देख पा रहे हैं छह और इक्कीस, छह और इक्कीस का योग कितना होगा सत्ताईस, पांच और बाईस का योग कितना होगा सत्ताईस, एक और छब्बीस का योग कितना होगा सत्ताईस, बीस और सात का योग कितना होगा सत्ताईस, उसी प्रकार इक्कीस और छह का योग सत्ताईस, अठारह और नौ का योग सत्ताईस, पांच और बाईस का योग भी क्या होगा सत्ताईस होगा। किन्हीं भी दो अक्षरों का योग अगर सत्ताईस होता है मतलब वे अक्षर क्या हैं विपरीत हैं। ऐड फॉर 27 रूल अप्लाई किया है। जैसे ए की बात करता हूं तो ए का नंबर होता है वन, जेड का नंबर होता है 26, वन प्लस ट्वेंटी सिक्स क्या हो जाएगा आपका 27। तो जिन दो अक्षरों का योग 27 होता है वे एक दूसरे के क्या होते हैं विपरीत होते हैं।
वही यहाँ पे अप्लाई कर दिया है। कोडिंग मिल गया आपको, अब कोडिंग मिल गया तो कैरेक्टर को आप इसी कोड के अनुसार जमा सकते हैं। जैसे सी का क्या होता है? थ्री, ठीक, सी का थ्री होता है। अब थ्री का अपोजिट क्या लिखेंगे आप? 24, क्योंकि 24 और 3 को ऐड करेंगे तो क्या आएगा? 27 आएगा। अब देख लीजिए 24 किसका होता है। तो आपको कोडिंग पता करना है, कोडिंग आपको पता लग गया तो उसके बाद बहुत आसान हो जाता है। यही कोड को आप कैरेक्टर में सेट करेंगे तो इसका उत्तर आप लोग निकाल लेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, नीचे दिए गए चार विकल्पों में से उस एक विकल्प को चुनिए जो तीसरी संख्या से ठीक उसी तरह जुड़ा हुआ है जिस तरह पहली संख्या से दूसरी संख्या जुड़ी हुई है। यहां भी सादृश्यता का प्रश्न है, सात और 336 में जो रिलेशन है वही रिलेशन यहां पे आना चाहिए। तो आप कोशिश करिए सात से 336 लाने की, तो आपको सात का क्यूब पता होना चाहिए तीन सौ तिरालीस, तीन सौ तिरालीस में अगर सात माइनस करूंगा तो क्या आएगा? 336 आ जाएगा। तो उसी प्रकार आप क्या करिए, 11 का क्यूब करिए और 11 का क्यूब करने के बाद 11 को घटा दीजिए तो उत्तर क्या आ जाएगा? 1320, ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। रवि श्वेता का भाई है, ज्योति नीलम की बहन है, श्वेता रोहित के पिता की पुत्री है, नीलम सुभाष की पुत्री है, ज्योति रवि की मां है, महेश नीलम की एकमात्र बहन का पति है, रोहित का सुभाष से क्या संबंध है? चलिए देखते हैं। ब्लड रिलेशन, रक्त संबंध का प्रश्न है। रवि जो है वो श्वेता का भाई है। मान लीजिए रवि ये है, श्वेता का भाई है, इनका रिलेशन क्या हो जाएगा? भाई बहन का। इनका रिलेशन हो गया भाई बहन का। ठीक, रवि लड़का, श्वेता क्या हो गई? लड़की। ज्योति नीलम की बहन है। अब देखिए ज्योति और नीलम का रिलेशन दिया हुआ है, उसको अलग से लिख लीजिए आप। ज्योति जो है ये नीलम की बहन है, तो इनके बीच रिलेशन क्या हो गया? बहन बहन का रिलेशन हो गया। आगे क्या बोला? श्वेता रोहित के पिता की पुत्री है। अब देखिए श्वेता जो है वो रोहित के पिता की पुत्री है, मतलब रोहित की क्या हो गई? बहन। इसका मतलब रोहित, रवि और श्वेता ये तीनों क्या होंगे? भाई बहन होंगे, क्योंकि रोहित के पिता की पुत्री है श्वेता, इसका मतलब रोहित की क्या है? बहन है। नीलम जो है सुभाष की पुत्री है, ये नीलम जो है ये किसकी पुत्री है? सुभाष की पुत्री है। मतलब ज्योति और नीलम दोनों पुत्री हैं किसकी? सुभाष की। सिंपल सी बात है, अगर नीलम पुत्री है तो ज्योति भी क्या होगी? पुत्री होगी, क्योंकि दोनों क्या है? बहन है। ज्योति रवि की मां है। अब देखिए रवि की मां कहने का मतलब इन तीनों की मां कौन है? ज्योति है। इन तीनों की मां ज्योति है। ये देखिए ये ज्योति इन तीनों की मां है, और ये ज्योति जो है वो सुभाष की क्या है? पुत्री। मतलब ज्योति के पिता कौन होंगे? तो ज्योति के पिता हो गए कौन? सुभाष।
समझ पा रहे हैं? इन तीनों की माता हो गई ज्योति और ज्योति के पिता कौन हो गए? सुभाष हो गए। आगे क्या बोला? महेश नीलम की एकमात्र बहन का पति है। तो नीलम की एकमात्र बहन ज्योति और ज्योति का जो पति है वो कौन है? महेश है। महेश है। रोहित का सुभाष से क्या संबंध है? ये लाइन में आप देखेंगे तो रोहित मिलेगा आपको और ये सुभाष। तो सुभाष की पुत्री है ज्योति और ज्योति का पुत्र है रोहित। संबंध बता पाएँगे? रोहित का सुभाष से क्या संबंध है? इसको आप ऐसा पढ़ेंगे कि रोहित सुभाष का क्या लगता है? तो रोहित जो है ये सुभाष का क्या लगेगा? नाती लगेगा। ध्यान रखेंगे, पोता और नाती दोनों में डिफरेंस होता है। दादाजी का पोता होता है और नाना जी का नाती, ऐसा बोल सकते हैं आप। तो यहाँ पे रोहित जो है वो सुभाष का क्या है? नाती है, ना कि पोता। समझ पा रहे हैं? ऑप्शन देखेंगे तो लिखा है ब्रदर, दूसरा ग्रैंडसन, तीसरा सन, चौथा सन इन लॉ। देखा जाए तो चारों ऑप्शन गलत हैं, चारों ऑप्शन गलत है, लेकिन मिलता जुलता ऑप्शन आपका पौत्र है, ग्रैंडसन है। मैटरनल सन होगा, समझ पा रहे हैं? उत्तर मैटरनल सन होगा। इसमें चाहे तो आप लोग दावा पत्ती कर सकते हैं, क्योंकि इसका उत्तर क्या होगा? नाती होगा, ना कि पोता। नाती और पोता दोनों में डिफरेंस होता है। ग्रैंडसन बोला है, यहाँ पे मैटरनल सन है, समझ पा रहे हैं? तो ध्यान रखेंगे, नजदीकी आंसर अगर लेंगे तो पौत्र होगा, अदरवाइज इसका आंसर चारों में से कुछ नहीं है। प्रश्न क्रमांक तिरालीस और चौवालीस के लिए निर्देश दिया गया है। दी गई सूचना का ध्यानपूर्वक अध्ययन कीजिए एवं प्रश्न संख्या तिरालीस एवं चौवालीस के उत्तर दीजिए। A B C D E F G H और आई नौ बिंदु हैं। सी बी से दो किलोमीटर पूर्व में है। अब देखिए क्या बोला है, सी जो है ये बी से दो किलोमीटर पूर्व में है। समझेंगे इस प्रश्न को। सी बी से दो किलोमीटर पूर्व में है, तो मान लीजिए ये सी है और ये बी है, तो सी जो है ये बी से दो किलोमीटर पूर्व में है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। सी की स्थिति बी के पूर्व में दो किलोमीटर पर। ए बी से एक किलोमीटर उत्तर में है। ए जो है बी से एक किलोमीटर उत्तर में, तो मान लीजिए ये एक किलोमीटर उत्तर में कौन हो गया? ए। एच ए से दो किलोमीटर दक्षिण में है। एच जो है वो ए से दक्षिण में दो किलोमीटर, तो ए का दक्षिण नीचे आ जाइए एच, तो ए से एच के बीच की दूरी, ये टोटल दूरी की बात करूँगा तो दो किलोमीटर और बी से एच की दूरी की बात करूँगा तो एक किलोमीटर। जी एच से एक किलोमीटर पश्चिम में है। जी जो है वो एच से एक किलोमीटर पश्चिम में, इधर पे बना लीजिए जी को, ये जी हो गया एच से एक किलोमीटर पश्चिम में। जबकि डी जो है जी से तीन किलोमीटर पूर्व में है।
डी जो है वो जी से तीन किलोमीटर पूर्व में, तो जी से तीन किलोमीटर पूर्व दोनों सेम पॉइंट पे आएँगे। कौन है ये? डी। ये टोटल डिस्टेंस की बात करूँगा तो तीन किलोमीटर, और यहाँ से लेके यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी होगी? दो किलोमीटर। आगे बोला एफ़ जी से दो किलोमीटर उत्तर में है, एफ़ जो है वो जी से दो किलोमीटर उत्तर में, तो ये पूरा कहाँ पहुँच जाएगा? इस पॉइंट पे। कौन आ जाएगा? एफ़ जी से दो किलोमीटर उत्तर में है। आई बी और सी के मध्य में है, तो आई जो है बी और सी के मध्य में है, इन दोनों के मध्य में है कौन? आई, बी और सी के मध्य में, जबकि ई एच और डी के मध्य में है, ई एच और डी के मध्य में है। इस प्रकार का डायग्राम बनेगा ये। अब प्रश्न देखिए, ई और आई के मध्य की दूरी क्या है? तो ई और आई के मध्य की दूरी, ये दूरी पूछा है, चूँकि इसका भी मध्य बिंदु ई है, इसका भी मध्य बिंदु आई है, और ये दोनों डिस्टेंस जो है दो किलोमीटर है, मतलब ये जो डिस्टेंस है ये कितनी हो जाएगी? एक किलोमीटर हो जाएगी, मतलब इनमें से कोई नहीं। ठीक, आगे बढ़ते हैं। ई और एफ के मध्य की दूरी क्या है? तो देखिए कहाँ पे है ई और कहाँ पे है एफ, तो ये देखिए ई और एफ के मध्य की दूरी, तो ये जो आपका समकोण त्रिभुज बना है इसको अलग कर लीजिए। ये आपका डिस्टेंस है दो किलोमीटर, यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस कितना होगा? तो यहाँ से यहाँ तक एक है, यहाँ से यहाँ तक एक, यहाँ से यहाँ तक एक, तो ये डिस्टेंस कितना हो गया? दो। ये डिस्टेंस चाहिए, इसको एक्स मान लिया। तो कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग, पाइथागोरस प्रमेय लगा दिया, चार प्लस चार, तो एक्स स्क्वायर बराबर कितना? आठ, तो एक्स बराबर वर्गमूल आठ, आठ को ब्रेक कर दीजिए, दो गुड़ा दो गुड़ा दो, दो बाहर निकाल दीजिए, बचा कितना अंदर? रूट टू। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी हो जाएगा। थोड़ा टफ आ गया था इस बार सी सेट। ऐसे प्रश्नों को करने में आपको टाइम भी देना पड़ेगा और बिल्कुल शांति से कॉन्सेंट्रेट हो के बनाना पड़ेगा ऐसे प्रश्नों को। देखिए प्रश्न संख्या 45 एवं 46 के लिए निर्देश दिया हुआ है, निम्नलिखित कथनों एवं निष्कर्षों को ध्यानपूर्वक पढ़िए। यह मान लीजिए कि कथनों में दी गई जानकारी सही है, जबकि यह ज्ञात तथ्यों से अलग प्रतीत होती है। यह तय कीजिए कि दिए गए निष्कर्षों में से कौन सा तार्किक रूप से कथनों के अनुसार है। न्याय निगमन का प्रश्न है ये। सभी पुरस्कार पदक होते हैं, तो ये मान लीजिए क्या है पुरस्कार, ये सभी पुरस्कार क्या है पदक, तो ये क्या हो गए पदक। कुछ पुरस्कार प्रमाण पत्र होते हैं, तो पुरस्कार का कुछ हिस्सा जो है ये क्या है प्रमाण पत्र है।
पुरस्कार का कुछ हिस्सा क्या है? प्रमाण पत्र है। अब देखिए निष्कर्ष, कुछ प्रमाण पत्र पुरस्कार होते हैं, कुछ प्रमाण पत्र पुरस्कार होते हैं, बिल्कुल सही है, क्योंकि कुछ पुरस्कार प्रमाण पत्र हैं तो कुछ प्रमाण पत्र पुरस्कार होंगे, इसमें तो कोई कंफ्यूजन होगा ही नहीं आपको। अगला, कुछ पदक पुरस्कार होते हैं, बिल्कुल होंगे, चूँकि सभी पुरस्कार पदक हैं तो कुछ पदक तो पुरस्कार होंगे ही, दूसरा भी सत्य है, समझ पा रहे हैं बात को। अगला, कुछ प्रमाण पत्र पदक होते हैं, यहाँ पे कंफ्यूजन हो सकता है, इसको समझेंगे। कुछ प्रमाण पत्र पदक होते हैं, अब एक बात समझिए, चूँकि सभी की सभी पुस्तक क्या है, पदक हैं, और कुछ पुस्तक प्रमाण पत्र हैं, ये कॉमन पोर्शन, ये कॉमन पोर्शन तो कंफर्म है कि पदक होगा ही, बाकी प्रमाण पत्र का नहीं पता, लेकिन ये जो कॉमन पोर्शन पुस्तक के साथ है ये तो पदक होगा ही, क्योंकि सभी के सभी पुरस्कार पदक हैं, तो ये जो कॉमन पोर्शन है पुरस्कार और प्रमाण पत्र में, ये तो पदक होगा ही। इसका मतलब तीसरा भी क्या है, सत्य है। तो आप देख सकते हैं सभी निष्कर्ष एक, दो और तीन कथनों के अनुसार हैं। ठीक, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। सभी कुत्ते शेर होते हैं, देख लीजिए, मान लीजिए ये कुत्ते हैं तो सभी कुत्ते शेर हैं, ये शेर हो गए। कोई हाथी शेर नहीं होता है, कोई हाथी शेर नहीं होता है, ऐसा कुछ बनेगा। अब पहला निष्कर्ष, कोई कुत्ता हाथी नहीं होता, बिल्कुल सही, चूँकि सभी के सभी कुत्ते शेर हैं और कोई शेर हाथी नहीं है, तो सिंपल सी बात है कोई कुत्ता हाथी होगा ही नहीं, क्योंकि ये जो गोला है शेर को दर्शा रहा है, इसका हाथी के साथ कोई संबंध नहीं है, तो इस कुत्ते का भी हाथी के साथ कोई संबंध नहीं होगा। समझ पा रहे हैं? मतलब ये जो निष्कर्ष लिखा है ये बिल्कुल सत्य लिखा है कि कोई कुत्ता हाथी नहीं होता है, कोई शेर कुत्ता नहीं होता है, गलत है। देख पा रहे हैं आप, कुछ शेर तो कुत्ते हैं, क्योंकि ये जो पोर्शन है कुत्ते और शेर का, ये तो कॉमन होगा ना, तो कुछ शेर तो कुत्ते होंगे ही, तो सेकंड वाला बिल्कुल गलत है। कुछ हाथी कुत्ते होते हैं, गलत है, हाथी और कुत्ते के बीच कोई संबंध नहीं है। तो आप देख पा रहे हैं सिर्फ निष्कर्ष एक कथनों के अनुसार है। क्लियर है यहाँ तक? अगला क्वेश्चन देखते हैं। यदि किसी खास कूट भाषा में आर्मी को ये नंबर लिखा हुआ है तो नेवी को क्या लिखा जाएगा? देखिए बहुत सारे बच्चों का डाउट आया था कि इसमें क्या कूट लगाया गया है, क्या कोडिंग की गई है। देख लीजिए, आर्मी, आर्मी को क्या लिखा है वो five nine zero Six five one two five. अब एक बात सोचिए कि आर्मी में अगर मैं नंबरिंग करता हूं तो ए का वन होता है, आर का अठारह होता है, एम का तेरह होता है, वाई का कितना होता है पच्चीस। लेकिन लिखा क्या है, एक को पांच लिखा, अठारह को नब्बे लिखा, तेरह को पैंसठ लिखा, पच्चीस को एक सौ पच्चीस लिखा, पांच का गुणा कर दिया है। ये देखिए एक पच्चे पांच, अठारह पंचे नब्बे, तेरह पच्चे पैंसठ और पच्चीस पच्चे कितना होगा एक सौ पच्चीस। तो पांच नब्बे पैंसठ एक सौ पच्चीस मिल गया कोड। उसी कोड से आप नेवी को लिख सकते हैं, बन जाएगा अब तो ठीक। नेवी को आप आसानी से लिख सकते हैं। तो एन का क्या होता है चौदह, ए का एक, वी का क्या होता है बाईस, वाई का क्या होता है, वाई का पच्चीस होता है। पांच का गुणा कर दीजिए, चौदह पंचे सत्तर, एक पचे पांच, बाईस पंचे एक सौ दस, पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस, तो सत्तर पांच एक सौ दस एक सौ पच्चीस, सत्तर पांच एक सौ दस एक सौ पच्चीस। ठीक, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। चलिए क्वेश्चन नंबर 48 से बावन के लिए निर्देश दिया गया है। हरे, नीले, गुलाबी, काले, नारंगी, पीले, सफेद और लाल रंग के आठ बक्से एक के ऊपर एक रखे हुए हैं। देखिए इस प्रश्न में बहुत लोगों को डाउट आया था कि यह प्रश्न नहीं बना उनसे, थोड़ा लेंदी प्रश्न है, थोड़ा टाइम देंगे तो बनेगा ये प्रश्न। चलिए देखते हैं किस प्रकार से हल होगा। आठ बक्से हैं, पहली कंडीशन क्या बोला है, गुलाबी और लाल रंग के बक्सों के बीच चार बक्से हैं। तो ये मान लीजिए गुलाबी हो गया, ये लाल हो गया, इसको लेता हूं मैं गुलाबी और इसको लेता हूं मैं लाल। तो गुलाबी और लाल के बीच कितने बक्से हैं, चार बक्से हैं। तो ये हो गए गुलाबी और लाल के बीच चार बक्से। इसी का अपोजिट हो सकता है, इसको मैं गुलाबी के जगह क्या बोल दूंगा, लाल बोल दूंगा, और ये क्या हो जाएगा गुलाबी। तो लाल और गुलाबी के बीच कितने बक्से हो गए, देखिए चार बक्से हो गए। दोनों कंडीशन हो सकती है, या तो गुलाबी ऊपर हो सकता है या तो गुलाबी नीचे। मैं दोनों को लेके चल रहा हूं। आगे बढ़ते हैं। लाल और हरे बक्सों के बीच दो बक्से हैं। अब देखिए लाल तो पता है, तो लाल और हरे के बीच दो बक्से, अगर मैं हरा को नीचे बोल दूंगा और इसके बीच दो बक्से लगाऊंगा तो टोटल हो जाएंगे कितने, नौ। लेकिन टोटल कितने बक्से हैं, आठ बक्से हैं। इसी कारण से नीचे तो नहीं होगा हरा वाला, हरा वाला कहां पे होगा, ऊपर में होगा। तो लाल और हरे के बीच दो हो गए। इसी प्रकार यहां पे ऊपर नहीं होगा हरा वाला, कहां पे होगा, नीचे। तो लाल और हरा के बीच कितने हो गए, दो हो गए। तीन बक्से नारंगी और हरे बक्सों के बीच रखे हुए हैं। यहाँ पे कंडीशन फंसती है। तीन बक्से हैं नारंगी और हरे के बीच। अब देखिए, नारंगी नीचे भी आ सकता है, नारंगी ऊपर भी जा सकता है। यहाँ पे दिक्कत आ गई थी। तो चाहे तो आप एक और डायग्राम बना लीजिए, एक इसका और एक इसका, तो आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी। एक बार आपसे क्वेश्चन बना तो आपके पाँच प्रश्न पूरे यहाँ से सॉल्व होंगे। तो एक और डायग्राम लेके चलते हैं ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दूसरा डायग्राम लेके चलते हैं। सेम ऐसा ही बना लीजिए पहले तो। देखिए सेम ऐसा ही बना लिया मैं। यहाँ पे लिख दिया गुलाबी, क्योंकि यहाँ तक मेरे को कोई दिक्कत नहीं हुई है। यहाँ पे लिख दिया हरा और यहाँ पे लिख दिया मैं क्या, लाल। इसी प्रकार यहाँ पे सेम डायग्राम बना लीजिए ऊपर वाले के जैसा। यहाँ पे लाल लिखिए, दो छोड़ के हरा, ठीक, और यहाँ पे क्या लिख दीजिए, गुलाबी। अब एक बात समझेंगे, कंडीशन को देखते हैं। नारंगी और नीले बक्सों के बीच दो बक्से रखे हुए हैं, तो नारंगी और नीले, अच्छा उससे भी ऊपर कंडीशन बची है, तीन बक्से नारंगी और हरे बक्सों के बीच हैं। तो नारंगी को नीचे लेता हूँ तो यहाँ पे नारंगी आ जाएगा। ये देखिए नारंगी और हरे के बीच कितने बक्से हो गए, तीन। यहाँ पे ऊपर में लूँगा तो ये देखिए एक को छोड़ के ये क्या हो जाएगा आपका, ये जो लाइन है ये हो जाएगा आपका नारंगी। देख पा रहे हैं नारंगी और हरे के बीच कितने बक्से आ गए, एक दो तीन। यहाँ भी देखिए नारंगी और हरे के बीच कितने बक्से आ गए, एक दो और तीन। इसमें जमा लीजिए, इसमें नारंगी को मैं नीचे रख लेता हूँ तो नारंगी और हरे के बीच तीन बक्से आ गए। यहाँ पे नारंगी को मैं ऊपर जमाता हूँ तो नारंगी और हरे के बीच कितने बक्से आ गए, तीन बक्से आ गए। आगे बढ़ते हैं, सिर्फ अच्छा यहाँ पे बोला नारंगी और नीले बक्सों के बीच दो बक्से रखे हुए हैं, तो नारंगी और नीले के बीच दो हैं। अगर मैं नीले को नीचे लूँगा तो टोटल बक्से बढ़ जाएँगे, तो कंफर्म है नीला तो ऊपर ही आएगा, तो नीला कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा। तभी तो नारंगी और नीला के बीच कितने बक्से होंगे, दो बक्से। यहाँ पे अगर मैं ऊपर नीला को लूँगा तो बक्से बढ़ जाएँगे, तो नीला कंफर्म है कहाँ पे आएगा, यहाँ पे आएगा। ये होगा आपका नीला। नारंगी और नीला के बीच दो बक्से। यहाँ देख लीजिए नीला कहाँ आ जाएगा, यहाँ पे। यहाँ देख लीजिए नीला कहाँ पे आ जाएगा, तो नारंगी और नीला के बीच दो बक्से, तो नीला आ जाएगा यहाँ पे। यहाँ तक समझ में आ गया होगा आपको। आगे बढ़ते हैं, सिर्फ एक बक्सा नीले और काले बक्सों के बीच में है। अब देखिए नीला और काला के बीच एक बक्सा है, तो नीला और काला के बीच एक बक्सा है, तो यहाँ पे तो कंफर्म है कि नीला ये रहा और काला इसके बीच एक बक्सा है, तो यहाँ पे काला आना चाहिए, लेकिन यहाँ पे लाल है, तो एक ही कंडीशन है, यहाँ पे काला आ जाएगा। नीला और काला के बीच एक बक्सा कौन सा है, ये हरा है।
उसी के आगे कंडीशन को पढ़ेंगे एक बार तो बोला क्या है, काला बक्सा नारंगी बक्से के ठीक ऊपर या ठीक नीचे नहीं है। ठीक, कंडीशन सेटिस्फाइड हो रही है ना? काला बक्सा जो है वो नारंगी के ठीक ऊपर या ठीक नीचे नहीं है, मतलब ये सेटिस्फाइड हो रही है। इसमें देख लेते हैं क्या बोला था यहाँ पे, सिर्फ एक बक्सा नीले और काले बक्सों के बीच रखा हुआ है, तो नीला बक्सा ये रहा। अब काला बक्सा कहाँ पे आएगा? तो काला बक्सा को अगर मैं यहाँ पे रखता हूँ तो नीला और काला के बीच एक बक्सा गुलाबी है, लेकिन जस्ट अगली कंडीशन पढ़ेंगे कि नारंगी के जस्ट नीचे या जस्ट ऊपर नहीं होना चाहिए। समझ पा रहे हैं? तो कहाँ पे होगा? नीला ये है तो ये क्या हो जाएगा? काला हो जाएगा। उसी प्रकार यहाँ पे देखिए नीला ये रहा, काला को यहाँ नहीं रख सकता मैं, क्योंकि काला को यहाँ रखूँगा तो नारंगी के जस्ट ऊपर, इसीलिए नीला यहाँ तो काला कहाँ रखूँगा? यहाँ पे रखूँगा। इसमें देख लीजिए नीला ये रहा, यहाँ तो आ ही नहीं सकता, यहाँ लाल है, एक ही कंडीशन है यहाँ पे, तो यहाँ पे आ जाएगा कौन? काला। आगे देखते हैं, सफेद और पीले बक्सों के बीच दो बक्से हैं, सफेद और पीले बक्सों के बीच दो बक्से हैं। तो यहाँ पे देखिए सफेद और पीला बोल रहा है, उसके आगे क्या बोला, सफेद बक्सा लाल बक्से के ऊपर रखा हुआ है। तो यहाँ देखिए लाल ये रहा तो सफेद ये हो जाएगा। पहले सफेद को कर लीजिए, ये तो कैंसिल हो गया क्योंकि लाल के जस्ट ऊपर क्या है, काला। यहाँ देखिए लाल के जस्ट ऊपर एक दो तीन चार पांच छह सात आठ कैंसिल हो गया, क्योंकि लाल के जस्ट ऊपर बोल रहा है कौन सा बक्सा, सफेद, कैंसिल हो गया। इसको देखिए लाल के जस्ट ऊपर कैंसिल हो गया, तीनों आपके कैंसिल हो गए, यही बचा है। तो सफेद और पीले बक्सों के बीच दो बक्से हैं, तो सफेद ये रहा, बचा कौन सा, पीला। सफेद और पीले के बीच दो बक्से, तो यहाँ पे पीला आ सकता था लेकिन यहाँ पे कौन है, काला है, तो पीला कहाँ पे आ जाएगा, नीचे लाइन खींच के पीला लिख दीजिए, तो सफेद और पीला के बीच दो बक्से आ गए। खत्म हो गया पूरा क्वेश्चन। आगे क्या बोला है, लेकिन वह सबसे ऊपर नहीं है, सबसे ऊपर तो है ही नहीं, तो आपका ये पूरा का पूरा सेट हो गया। सबसे ऊपर गुलाबी, फिर काला, फिर हरा, फिर नीला, फिर सफेद, फिर लाल, फिर नारंगी, फिर पीला, इस प्रकार से बनता। थोड़ा लेंदी था लेकिन बनाना चाहिए था आपको, बनना चाहिए था वहाँ पे। आप जहाँ पे भी फंसते हैं डायग्राम बना लीजिए। चलिए अब क्वेश्चन देखते हैं, फटाफट क्वेश्चन सॉल्व होंगे इसके। किस रंग का बॉक्स सबसे नीचे है, तो आप देख पा रहे हैं सबसे नीचे क्या है, पीला, तो उत्तर क्या हो जाएगा, पीला। गुलाबी बक्से के परिप्रेक्ष्य में काले बक्से की स्थिति क्या है, तो गुलाबी बक्सा कहाँ पे है, ये रहा, तो काला जस्ट उसके नीचे है, ठीक नीचे। अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला है, पीले और नारंगी बक्सों के बीच कितने बक्से हैं, तो पीला और नारंगी इसके बीच तो कोई बक्सा नहीं है, तो उत्तर क्या हो जाएगा, डी।
सबसे ऊपर किस रंग का बक्सा है? तो देख लीजिए सबसे ऊपर किस रंग का बक्सा है? गुलाबी रंग का बक्सा है। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? गुलाबी। निम्नलिखित में से किस रंग का बक्सा लाल बक्से के ठीक ऊपर है? तो लाल बक्से के ठीक ऊपर कौन है? सफ़ेद कलर का बक्सा है। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? सफ़ेद हो जाएगा। चलिए, चार विकल्पों में से एक अन्य तीन से अलग है, उस अलग विकल्प को ज्ञात कीजिए। ये तो बन जाएगा, बहुत आसान है। अब देखिए, धारणाएँ दिया गया है, कथन दिया गया है। दिए गए कथन और निम्नलिखित धारणाओं पर विचार कीजिए और निश्चय कीजिए कि कौन सी धारणा कथन में अंतर्निहित है और उसके अनुसार अपना उत्तर दीजिए। नागरिक प्राधिकरण ने निर्णय लिया कि शहर में पर्यावरण प्रदूषण के स्तर को कम करने के लिए शहर की सीमा के अंदर स्थित सभी कारखानों को बाहर स्थानांतरित किया जाएगा। अब एक बात समझेंगे, कोई भी काम अगर आप करते हो तो उसके पीछे कुछ न कुछ पूर्व अवधारणाएँ होती हैं। तो उस पूर्व अवधारणा को इसमें से आप सोच के आंसर को टिक करेंगे। इसका आंसर पीएससी ले चुका है, उसी आंसर को आप देख लीजिएगा। लेकिन कॉन्सेप्ट क्या लगता है, कोई भी काम अगर आप करते हैं तो उसके पीछे आपकी पूर्व अवधारणाएँ कुछ ना कुछ होती हैं, कुछ ना कुछ आप पॉजिटिव सोच के ही उस काम को करते हैं। तो इसका उत्तर आप देख सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, सभी ओर से लाल एक बड़े घन को 27 एक समान छोटे घनों में काटा गया, सिर्फ दो और रंगीन घनों की संख्या ज्ञात कीजिए। अब एक बात समझिए, छोटे घनों की संख्या क्या है? 27 है। इसका मतलब n क्यूब की वैल्यू आपको कितनी दी है? 27। तो यहाँ से n की वैल्यू कितनी मिल गई आपको? 3 मिल गई। N की वैल्यू कितनी मिल गई? 3। अगर मैं बात करूँ दो साइड से रंगे घनों के फॉर्मूले की, तो 12 इंटू एन माइनस टू, तो कितना हो गया? 12 इंटू थ्री माइनस टू वन, तो उत्तर क्या हो जाएगा आपका? 12 हो जाएगा। क्लियर है? फॉर्मूला से कर सकते हैं, फॉर्मूला से करना ज्यादा आसान है। इमेजिन करना है तो आप इमेजिन भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आ सकने वाली संख्या को चुनिए। 24 से 25, 25 से 29, 29 से 56। तो 24 और 25 में कितने का गैप है? एक का। 25 और 29 में कितने का गैप है? 4 का। 29 और 56 में कितने का गैप है? 16 में 9 गया, कितना बचेगा? 7। यहां कितना बचेगा? 27। तो एक मतलब एक का स्क्वायर, चार मतलब दो का स्क्वायर, 27 मतलब तीन का पावर तीन। तो आगे क्या हो जाएगा? चार का पावर चार, वन स्क्वायर टू स्क्वायर, या इसको आप ऐसा लिख लीजिए, वन की पावर वन ले लीजिए, वन की पावर वन भी ले सकते हैं। तो वन की पावर वन, टू की पावर टू, थ्री की पावर थ्री, फोर की पावर फोर, मतलब कितना जोड़ेंगे? फोर की पावर फोर जोड़ेंगे। तो देख लीजिए फोर की पावर फोर कितना होगा, चार चौको सोलह, चौको चौसठ, चौको दो सौ छप्पन। तो छप्पन में क्या करिए, दो सौ छप्पन जोड़ दीजिए, कितना आ जाएगा? छह छह बारह, 312 आ जाएगा। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। वन की पावर वन, टू की पावर टू, थ्री की पावर थ्री, फोर की पावर फोर। अगला क्वेश्चन देखिए, चार अक्षर समूह दिए गए हैं जिनमें से तीन किसी प्रकार समान है जबकि एक अक्षर अलग है, उस अक्षर समूह को ज्ञात कीजिए। तो सबसे आसान तरीका जैसा मैंने आपको समझाया, आप नंबरिंग कर लीजिए। सी एक्स आई आर, सी का नंबर थ्री, एक्स का नंबर क्या हो जाएगा? चौबीस, आई का नंबर क्या हो जाएगा? नौ, आर का नंबर क्या हो जाएगा? अट्ठारह। ठीक, आगे देखते हैं। L N J Q, L का नंबर क्या हो जाएगा? बारह, एन का चौदह, जे का क्या हो जाएगा? दस, क्यू का क्या हो जाएगा? सत्रह, क्यू का हो गया सत्रह। उसी प्रकार E V G T, E का हो गया पांच, वी का हो गया बाईस, जी का क्या हो जाएगा? जी का हो जाएगा सात, टी का हो जाएगा twenty. H S K P, H का क्या हो जाएगा? आठ, एस का उन्नीस, के का क्या हो जाएगा? ग्यारह, पी का क्या हो जाएगा? सोलह। अब देखिए कौन सा अलग आपको दिख रहा है। ठीक, तो थोड़ा सा आप देखेंगे क्या कॉन्सेप्ट यहां पे लग रहा है, तो देखते हैं। चलिए क्या कॉन्सेप्ट लग सकता है। चौबीस और तीन सत्ताईस, चौबीस और तीन हो गया सत्ताईस, सत्ताईस में से नौ को घटाया तो क्या आ गया? अट्ठारह। ऐसा कुछ बन रहा है क्या? बाईस और पांच सत्ताईस, सत्ताईस में सात को घटाया तो बीस, उन्नीस और आठ कितना हो गया? सत्ताईस, सत्ताईस में ग्यारह को घटाया तो सोलह। लेकिन यहां पे देखिए बारह और चौदह कितना हो गया? छब्बीस, छब्बीस में दस को घटाया तो सोलह आना चाहिए, ये गलत है। तो नंबरिंग करेंगे तो आपको दिख जाएगा। नंबरिंग में आप देख पा रहे हैं चौबीस और तीन सत्ताईस, सत्ताईस में नौ को घटाया तो आया अट्ठारह। उसी प्रकार बाईस और पांच सत्ताईस में सात को घटाया तो बीस आया, उन्नीस और आठ कितना? सत्ताईस में ग्यारह को घटाया तो सोलह आया। तो आप देख पा रहे हैं कौन सा अलग है, ऑप्शन बी जो है ये क्या है? अलग है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह को बदलने के लिए अक्षर समूह को चुनिए। तो आप यहां पे देखेंगे E L V, J H Y, O D B, T Z E, आसानी से दिख जाएगा। ई के बाद एफ जी एच आई, चार को छोड़ा है, एफ जी एच आई, फिर जे लिखा। जे के बाद अगर ओ को देखूं, के एल एम एन, चार को छोड़ा फिर ओ लिखा। ओ के बाद अगर टी को देखूं, पी क्यू आर एस, चार को छोड़ा तो टी लिखा। तो टी के बाद चार को छोड़ दीजिए, यू वी डब्ल्यू एक्स, तो क्या लिखूंगा सबसे पहले? वाई।
अब यहाँ पे बैक हो रहा है, देखिए एल से एच, एच से डी, डी से जेड, तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं। यहाँ पे देख लीजिएगा वी से क्या हो गया वाई, वाई से बी, बी से ई, तो बी के आगे ई, तो ई के आगे आप यहाँ पे लिख सकते हैं। आसान प्रश्न है ये तो खैर, ठीक। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। नीचे दी गई सूचना को पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। आठ मित्र हैं P Q R S T U V W, एक परिधि में केंद्र की ओर मुंह करके बैठे हैं। चलिए आठ लोग हैं तो गोला बना लीजिए जिसमें आठ लोग हों। एक दो तीन चार पांच छह सात आठ। एक और बना लेते हैं ताकि कंफ्यूजन ना हो। आठ लोग को बैठा लीजिए। यह आसान प्रश्न था। पहली कंडीशन क्या बोला है, Q V और S के बीच में बैठा है, तो Q जो है ये V और S के बीच में बैठा है, ऐसा भी तो बैठ सकता है, इधर V और इधर क्या हो गया S, इसीलिए दो गोला बना लिया। ये डायरेक्शन क्या होगा आपका, दायां, ये देखिए दायां, और ये डायरेक्शन क्या हो जाएगा, बायां हो जाएगा। आगे क्या बोला, W Q के बाएं तीसरे स्थान पर, W Q के बाएं तीसरा, तो Q के बाएं तीसरा यहां पे W होगा, यहां पे W Q के बाएं तीसरा, और, और का मतलब W के बारे में ही बोल रहा है, समझा चुका हूं बहुत बार क्लास में ये सब चीजें। W Q के बाएं तीसरे स्थान पर और P के दाएं दूसरे स्थान पर है। क्या बोला, W Q के बाएं तीसरे स्थान पर, ये देखिए W Q के बाएं तीसरे स्थान पर हो गया, इस केस में भी यहां पे आ जाएगा। और P के दाएं दूसरे स्थान पर किसके बारे में बोल रहा है, W के बारे में, तो P के दाएं दूसरे स्थान पर, तो P तो यहां पे आएगा, तभी तो P के दाएं दूसरे स्थान पर। R, P और V के बीच में बैठा है, R जो है P और V के बीच में, तो यहां पे R हो गया, R, P और V के बीच में, यहां पे तो कैंसिल हो गया ये, क्योंकि P यहां V यहां, तो R, P और V के बीच में बैठा नहीं सकते आप। Q और T एक दूसरे के विपरीत नहीं बैठे हैं, Q और T एक दूसरे के विपरीत नहीं बैठे हैं, तो T यहां बैठ जाएगा। बचा कौन, P Q हो गया, R हो गया, S हो गया, T हो गया, U बचा, तो U यहां बैठ जाएगा। बहुत आसान प्रश्न था, जहां भी कंफ्यूजन होता है दो गोला बना लीजिए। पहला क्वेश्चन, S के बाएं तीसरा कौन है, तो S ये रहा, S के बाएं तीसरा कौन होगा, U होगा, ऑप्शन ए। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? S और P एक दूसरे के विपरीत बैठे हैं, S और P एक दूसरे के विपरीत बैठे हैं, बिल्कुल सत्य है। R S के दाईं ओर तीसरा है, R जो है S के दाईं ओर तीसरा है, बिल्कुल सत्य है, R S के दाईं ओर तीसरा है। T U और S के बीच में बैठा है, T जो है U और S के बीच में, यही गलत दिख रहा है, पी आर और यू के बीच में बैठा है तो पी जो है आर और यू के बीच में बैठा है, सत्य है। गलत कौन सा है? ऑप्शन सी। इस क्वेश्चन को देख लीजिए, अल्फा बीटा गामा दिया है तो अल्फा चिन्ह युक्त फलक के विपरीत फलक पर कौन सा चिन्ह होगा? अब मैच कर लीजिए, अल्फा के विपरीत चाहिए आपको, तो देखिए पाई भी दिया है, थीटा भी दिया है, छह होंगे अलग अलग क्योंकि छह फलक होते हैं। अब एक बात समझिए, ये देखिए फाई फाई के कॉमन आ जाएगा, ये कॉमन आ जाएगा थीटा इसके, तो ये जो अल्फा है और ये जो आपका चिन्ह है, ये दोनों डेल्टा और अल्फा क्या हो जाएँगे एक दूसरे के कॉमन, तो उत्तर क्या हो जाएगा? डेल्टा। आसान है ये तो, alpha beta gamma phi theta और डेल्टा ये दिया हुआ है। एक बात आपको पता होगा कि अगर एक पासे की दो स्थिति को आप कंपेयर कर रहे हैं, ए बी बी ए, यहाँ पे सी है यहाँ पे डी है, अगर दो फलक कॉमन है तो बचे हुए एक दूसरे के क्या होते हैं, विपरीत होते हैं। तो इन दोनों को अगर आप देखेंगे तो ये कॉमन है इसके और ये कॉमन है इसके बराबर, तो बचे हुए फलक एक दूसरे के विपरीत, तो अल्फा के अपोजिट क्या आ जाएगा, डेल्टा आ जाएगा। तो उत्तर क्या हो जाएगा इसका, ऑप्शन ए हो जाएगा। चलिए प्रश्न क्रमांक बासठ एवं तिरसठ के लिए निर्देश दिया गया है, परिस्थिति का अध्ययन कीजिए तथा दिए गए विकल्पों में से किए जाने वाले कार्य को चुनिए। आप एक कंसल्टेंसी में आईटी विशेषज्ञ हैं, लेकिन आपको जो कार्य सौंपा गया है वह मानव संसाधन से जुड़ा हुआ है, जिसमें आप सीमित ज्ञान रखते हैं। आप क्या करेंगे? पहला ऑप्शन है सीमित मात्रा में कार्य करेंगे तथा उसे बॉस के पास भेज देंगे। दूसरा है अपने सहकर्मियों से सहयोग लेंगे तथा सारे तौर तरीके सीख लेने के उपरांत अपने वरिष्ठ को बता देंगे कि अपने कार्य को संपादित करने में आपने एक सहयोगी की सहायता ली है। कार्य दिए जाने के समय ही आप अपने बॉस को बता देंगे कि इस कार्य से संबंधित अनुभव आपके पास नहीं है। अपने वरिष्ठ को लिखित ढंग से बता देंगे कि इस कार्य से आपका कोई संबंध नहीं है। तो सबसे जो सही विकल्प आपको लग रहा है वो बी लग रहा है। अगला देखिए क्या बोला है, आप एक कारखाना के मालिक हैं। एक दिन कारखाने में शोरगुल होने लगा तथा आपको बताया गया कि दो मजदूर पर लोहे की एक छड़ गिर गई, वे लोग बुरी तरह घायल हो गए तथा उनके शरीर से खून बह रहा है, सभी लोग आतंकित है, आपको क्या करना चाहिए? पहला ऑप्शन है परिस्थिति को संभालने हेतु पुलिस को बुला लेना चाहिए, मजदूरों से कहना चाहिए कि वे लोग अपने अपने काम पर ध्यान दें, मजदूर संघ के नेता को बुलाकर उसके साथ इस विषय में विचार विमर्श करना चाहिए, घायल मजदूरों की तत्काल चिकित्सा की व्यवस्था करनी चाहिए, जो कि सबसे सही ऑप्शन आपको दिख रहा है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। चलिए क्वेश्चन देखते हैं। चौसठ से अड़सठ के लिए निर्देश दिया गया है, कथनों को ध्यानपूर्वक अध्ययन करके निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए।
एक शीर्ष कॉलेज में एमबीए में दाखिले के लिए उम्मीदवार का चयन करने की शर्तें निम्नलिखित हैं। ये शर्तें दी गई हैं। इन शर्तों के आधार पर एमबीए में क्या हो जाएगा? दाखिला मिल जाएगा। एक अगस्त 2017 को उम्र 25 वर्ष, न्यूनतम 80 प्रतिशत के साथ दसवीं पास, न्यूनतम 70 प्रतिशत के साथ बारहवीं पास, समूह चर्चा में 70 प्रतिशत, व्यक्तिगत साक्षात्कार में न्यूनतम 60 प्रतिशत। अब यहाँ पे ए और बी दो पॉइंट दे दिया है। उपरोक्त तीन, कक्षा बारहवीं में न्यूनतम 60 प्रतिशत हासिल किया है, लेकिन बारहवीं कक्षा विज्ञान से पास किया है। मतलब ये जो 70 परसेंट वाला है, ये कम हो जाएगा, लेकिन विषय क्या होना चाहिए उसका? विज्ञान होना चाहिए। तो मामला कहाँ जाएगा? एमबीए के विभागीय प्रधान को भेजा जाएगा। उपरोक्त पाँच, व्यक्तिगत साक्षात्कार में 50 प्रतिशत हासिल किया है तो उसका मामला एडमिशन कमेटी को भेजा जाना है। वैसे बोला है कि साक्षात्कार में न्यूनतम 60 प्रतिशत, लेकिन 50 प्रतिशत हासिल किया तो मामला कहाँ जाएगा? एडमिशन कमेटी के पास जाएगा। अगर ये सभी कंडीशन सेटिस्फाइड हो रही है, मतलब सीधे सीधे उसका चयन हो जाएगा। क्वेश्चन में आते हैं, सुशांत ने बारहवीं में विज्ञान में पचासी परसेंट, पहली कंडीशन सेटिस्फाइड, क्योंकि बारहवीं में न्यूनतम कितना बोला है तो आप देख सकते हैं बारहवीं में न्यूनतम कितना बोला है सत्तर, और दसवीं में कितना बोला है अस्सी। तो इसका दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड हो रहा है, बारहवीं में पचासी और दसवीं में कितना लाया है नब्बे। व्यक्तिगत साक्षात्कार वाला भी सेटिस्फाइड हो रहा है, समूह चर्चा वाला भी सेटिस्फाइड हो रहा है, क्योंकि व्यक्तिगत साक्षात्कार में आप देखेंगे तो न्यूनतम साठ बोला है, समूह चर्चा में सत्तर बोला है, जबकि इस व्यक्ति के समूह चर्चा में चौहत्तर है और व्यक्तिगत साक्षात्कार में इकसठ है। केवल जन्म वाली बात बचती है। 24 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को यह पैदा हुआ था, तो आप देख लीजिए कि 1 अगस्त 2017 को इसकी आयु 25 के अंदर है या नहीं। तो आप निकालेंगे तो चौरानवे और छह दो हजार तेईस साल के आसपास आएगा ये, तेईस साल कुछ महीना आएगा 1 अगस्त 2017 को। इसका मतलब सभी कंडीशन सेटिस्फाइड हैं तो उम्मीदवार को चुना जाना है। चलिए क्वेश्चन नंबर पैंसठ देखिए, दीक्षांत ने बारहवीं में विज्ञान विषय में सड़सठ प्रतिशत और दसवीं में बानवे प्रतिशत हासिल किया। अब देखिए बारहवीं में न्यूनतम सत्तर है, लेकिन विज्ञान है तो सड़सठ प्रतिशत के लिए कंडीशन दे दिया है। दसवीं में बानवे परसेंट कंडीशन सेटिस्फाइड, साक्षात्कार में कंडीशन सेटिस्फाइड, समूह चर्चा में कंडीशन सेटिस्फाइड और एज वाला भी कंडीशन सेटिस्फाइड है, क्योंकि एज वाला जो कंडीशन है ये क्या है आपका, ये 25 वर्ष के अंदर ही आएगा। इसका मतलब इसका आंसर क्या हो जाएगा, मामले को एमबीए के विभागाध्यक्ष के पास भेजा जाएगा। ठीक, यहाँ पे क्लियर कर दिया है कौन सा विषय है, विज्ञान है, और विज्ञान में कितना, सड़सठ परसेंट है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या लिखा हुआ है।
ऋषभ ने बारहवीं में कला विषय में पचहत्तर प्रतिशत, मतलब बारहवीं वाली कंडीशन सेटिस्फाइड, दसवीं वाली कंडीशन सेटिस्फाइड, व्यक्तिगत साक्षात्कार में न्यूनतम साठ प्रतिशत बोला था, लेकिन यहाँ पचपन है। समूह चर्चा में छिहत्तर परसेंट, जन्म 19 नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे को हुआ। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे व्यक्तिगत साक्षात्कार को छोड़ के सारी कंडीशन सेटिस्फाइड हो गई हैं। और प्रश्न में क्या बोला था कि व्यक्तिगत साक्षात्कार अगर 50 परसेंट हासिल किया है न्यूनतम तो उसका मामला एडमिशन कमेटी को भेजा जाना है। तो इसमें क्या हो जाएगा, व्यक्तिगत साक्षात्कार जो है न्यूनतम 50 परसेंट वाला सेटिस्फाइड हो रहा है, मतलब मामला कहाँ भेजेंगे, एडमिशन कमेटी के पास भेजेंगे। अगर सारी कंडीशन सेटिस्फाइड होती तो सीधे सीधे चुन लेते, लेकिन यहाँ पे सारी कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं हो रही है, व्यक्तिगत साक्षात्कार वाला कंडीशन थोड़ा अलग हो गया है। जन्म को देख लीजिए, 19 नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे को इसका जन्म हुआ है, तो अगस्त 17 में ये लगभग कितने साल का हो जाएगा, तो 7 और 17 कितना, तो लगभग 24 साल का होगा, लगभग 24 साल का। मतलब कंडीशन क्या हो रही है, सेटिस्फाइड हो रही है एज वाली भी, तो उत्तर क्या हो जाएगा इसका, डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, रोशनी ने बारहवीं में उनहत्तर परसेंट, बारहवीं में न्यूनतम कितना है, सत्तर, सत्तर से कम तभी चलेगा जब विषय क्या होगा, विज्ञान। यहाँ पे विषय विज्ञान शो नहीं किया है। दसवीं में कंडीशन सेटिस्फाइड, व्यक्तिगत साक्षात्कार में कंडीशन सेटिस्फाइड, समूह चर्चा में सेटिस्फाइड, एज वाला भी लगभग सेटिस्फाइड हो जाएगा आप देखेंगे तो। लेकिन आप देख पा रहे हैं बारहवीं में उनहत्तर है, अगर विषय विज्ञान बोल देता तो यहाँ पे अपन बोलते कि मामले को कहाँ भेजेगा वो, एमबीए के विभागाध्यक्ष को भेजेगा। लेकिन यहाँ पे तो विषय बताया ही नहीं, मतलब डेटा क्या है, निर्णय लेने के लिए अपर्याप्त है। अगला क्वेश्चन देखिए, शेखर ने बारहवीं में वाणिज्य विषय में, जैसा कि विषय यहाँ बता दिया वाणिज्य, वाणिज्य में पैंसठ प्रतिशत, मतलब आपका बारहवीं का कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं हो रहा है। दसवीं में पचासी कंडीशन सेटिस्फाइड, व्यक्तिगत साक्षात्कार का कंडीशन सेटिस्फाइड, समूह चर्चा का सेटिस्फाइड, एज वाला सेटिस्फाइड हो रहा है, क्योंकि 1 अगस्त 2017 को लगभग ये 22 वर्ष का होगा, 25 के अंदर ही तो है। लेकिन यहाँ पे वाणिज्य विषय है, अगर विज्ञान होता तो सोचते भेज, भेजते इसको कहाँ पे, विभागाध्यक्ष के पास में, लेकिन यहाँ पे तो वाणिज्य विषय है तो सीधे सीधे उम्मीदवार को नहीं चुना जाना है। ठीक, तो इस प्रकार से बनते ये प्रश्न बहुत आसान थे, थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना था।
अगला देखिए, स्थिति को पढ़िए और उपलब्ध कराए गए विकल्पों में से सर्वश्रेष्ठ कार्यवाही का चुनाव कीजिए। आपके वरिष्ठ अधिकारी ने आपको दो दिनों के भीतर एक विषय पर एक प्रस्तुति देने के लिए कहा है। आप आधी रात तक जग कर इसे समाप्त कर लेते हैं, फिर भी वास्तविक प्रस्तुति के दौरान आपका अधिकारी निराश हो जाता है और आपको फटकार लगाता है। आपकी प्रतिक्रिया क्या होगी? तुरंत जगह छोड़ देंगे? ऐसा नहीं करेंगे। नौकरी से इस्तीफा तो देंगे नहीं आप। प्रतिक्रिया करेंगे और अधिकारी पर चिल्लाएँगे। अधिकारी को आप चिल्लाएँगे नहीं। फीडबैक मांगेंगे और आश्वस्त करेंगे कि आप त्रुटियों को ठीक कर लेंगे। सबसे सही ऑप्शन आपका डी दिख रहा है। आप निर्धारित अवधि में पूर्ण की जाने वाली एक परियोजना में लगे हैं। परियोजना समीक्षा बैठक के दौरान आपको ज्ञात होता है कि दलीय सदस्यों से प्राप्त सहयोग में कमी की वजह से इस परियोजना के निष्पादन में विलंब होने की संभावना है। आपको क्या करना चाहिए? कारणों का उल्लेख करते हुए समय अवधि बढ़ाने की मांग करनी चाहिए, दलीय सदस्यों को बदल देने की मांग करनी चाहिए, असहयोग के कारणों की जांच पड़ताल करनी चाहिए, असहयोग के मुद्दे पर दलीय सदस्यों को चेतावनी देनी चाहिए। ऑप्शन बी और डी तो किसी भी कंडीशन से सेटिस्फाइड नहीं करेगा, या तो ऑप्शन ए में फंसते या तो ऑप्शन सी में, लेकिन ज्यादा एक्यूरेट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी हो जाएगा। हिंदी, अंग्रेजी और संस्कृत के संबंध में 960 व्यक्तियों के ज्ञान के सर्वेक्षण का परिणाम नीचे दिया गया है। तीनों भाषाओं को जानने वालों का संस्कृत न जानने वालों के साथ क्या अनुपात है? तो देखिए, तीनों भाषाओं को जानने वाले कितने हैं? 60, और संस्कृत नहीं जानने वाले यही हैं। संस्कृत जानने वाले इस गोले में आएँगे, इसके बाहर जो है वो संस्कृत नहीं जानते हैं, तो 200, 120 और 220, तो 60 और नीचे कितना हो गया 540, तो अनुपात हो गया एक अनुपात नौ। ऑप्शन ए, आसान प्रश्न था। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 72, नीचे दी गई आकृति में कितने त्रिभुज हैं? तो इसका 36 उत्तर आएगा। एक तरीका आपको बता रहा हूं, इस प्रकार का कोई डायग्राम दिखेगा तो यहाँ पे नंबर ऑफ ट्रायंगल बोलेंगे आप 3, इस प्रकार का कोई डायग्राम दिखेगा तो यहाँ पे नंबर ऑफ ट्रायंगल बोलेंगे आप कितने, 8। अब सबसे पहला काम है कि इस प्रकार के डायग्राम खोज लीजिए। ये देखिए, ये त्रिभुज दिखा 3, ये त्रिभुज दिखा 3, ये त्रिभुज दिखा 3, ये त्रिभुज दिखा 3। अब देखिए ये चतुर्भुज टाइप का दिख रहा है तो 8 हो गया, ये चतुर्भुज टाइप का दिख रहा है तो 8 हो गया, तो 3 3 6 3 9 3 12 8 20 8 28, 28 तो आपको मिल गए। अब ज्वाइंट करके देखिए, दो दो को ज्वाइंट करके देखिए कहां कहां पे बढ़ रहा है, तो आपको 8 और मिलेंगे तो टोटल कितने हो जाएँगे 36। देख लेंगे आप, ठीक। ज्वाइंट करने पे नंबर ऑफ ट्रायंगल बढ़ते ही हैं। सिंगल इस डायग्राम में 3, सिंगल इस डायग्राम में 8, जब ज्वाइंट करेंगे तो नंबर ऑफ ट्रायंगल बढ़ेंगे ही, कंफर्म है ये, ठीक।
निम्नलिखित में से कौन सबसे बड़ा है? बहुत आसान प्रश्न है, भाग देंगे, आप आसानी से बता सकते हैं। ऑप्शन आएगा इसका सी, भाग दे लीजिएगा। एलसीएम लेके भी बना सकते हैं, एलसीएम लेंगे लेंदी हो जाएगा, भाग देना सबसे आसान तरीका है। अगला, सबसे छोटी संख्या जिसे पचहत्तर अड़सठ छियानवे में जोड़कर 11 का गुणक प्राप्त किया जा सकता है, क्या होगी? सबसे आसान तरीका क्या है इसका, आप देख लीजिए, पहले एक जोड़ के देखिए 11 से डिवाइड हो रहा है क्या, फिर दो जोड़ के देखिए 11 से डिवाइड हो रहा है क्या, फिर तीन जोड़ के देख लीजिए। जैसे मैं सीधे अगर तीन जोड़ता हूं तो क्या मिलेगा, पचहत्तर अड़सठ निन्यानवे, ग्यारह से भाग दे के देखिए, ग्यारह छक छियासठ, ग्यारह अठे अठासी, ग्यारह अठे अठासी, ग्यारह नवा निन्यानवे, बिल्कुल भाग जा रहा है। एक और दो जोड़ेंगे तो भाग नहीं जाएगा, तीन जोड़ेंगे तो भाग चला जाएगा। भाग जा रहा है मतलब क्या है, गुणक है। अदरवाइज ग्यारह से विभाज्यता का नियम लगाइए, उसमें भी टाइम उतना ही लगना है लगभग। एक सामान को पांच सौ उनसठ रुपए में बेचने पर पांच सौ पंचानवे रुपए में, सॉरी पांच सौ पंचानवे रुपए में बेचने पर पंद्रह प्रतिशत का नुकसान होता है। मान लीजिए सामान को खरीद के लाए थे एक्स में, इसमें पंद्रह प्रतिशत की हानि लेके सामान को बेचे तो सामान बिका कितने में, पांच सौ पंचानवे में। ये विक्रय मूल्य हो गया, ये क्रय मूल्य और ये हानि का प्रतिशत लगा दिया। हानि है मतलब सौ में घटा के बता रहा हूं। एक्स की वैल्यू फाइंड कर लीजिए, पांच सौ पंचानवे इंटू सौ बटे पचासी, काट दीजिए पांच से पांच एकम पांच, पांच सते पैंतीस, पांच एकम पांच, पांच एकम पांच, पांच नवा पैंतालीस, सत्रह सते एक सौ उन्नीस। तो x की वैल्यू कितनी आ गई, सात सौ। मतलब सामान को सात सौ रुपए में खरीद के लाए थे, उसको तेईस प्रतिशत लाभ पे बेचना है, तो सात सौ का कितना लिख दिया, एक सौ तेईस प्रतिशत। सात तिरिका इक्कीस, सात दूनी चौदह और दो सोलह, सात एकम सात और एक आठ, तो उत्तर क्या हो जाएगा, आठ सौ इकसठ रुपए। थोड़ा आसान प्रश्न था। अगला, अपनी सामान्य गति के 45 प्रतिशत पर चलते हुए एक आदमी एक घंटे 50 मिनट की देरी से अपने गंतव्य स्थल पर पहुंचता है। गंतव्य स्थल पर पहुंचने में लगने वाला सामान्य समय ज्ञात कीजिए। दो तरीका है ऐसे प्रश्न को करने का। पहला तरीका क्या है कि दूरी को बराबर कर दीजिए। पहले केस में दूरी और दूसरे केस में जो दूरी होगी वो बराबर होगी। अब दूरी क्या होती है, चाल इंटू समय। तो चाल क्या हो जाएगी पहले वाले की x और समय क्या है पहले वाले का t। दूसरे वाले की चाल क्या हो जाएगी x का 45 प्रतिशत और समय क्या हो जाएगा एक घंटा 50 मिनट अधिक। तो एक घंटा 50 मिनट को अगर आप बदलेंगे घंटे में तो एक प्लस पचास बटे साठ मतलब एक प्लस पांच बटे छह, ग्यारह बटे छह घंटा आएगा। तो पहले लग रहा था टी घंटा, अब लगेगा टी प्लस ग्यारह बटे छह घंटा। एक्स और एक्स को कैंसिल कर दीजिए, सिंप्लीफाई करिए यहां से, पांच नौ पैंतालीस, पांच दूनी दस, कितना हो जाएगा देखिए, twenty T by nine equal to T plus eleven by six. तो ट्वेंटी टी बाई नाइन में से टी को घटा दीजिए, इक्वल टू कितना, eleven by six. Eleven T by nine equal to eleven by six, eleven eleven cancel, तो टी की वैल्यू आ गया नौ बटे छह, नौ बटे छह का मतलब डेढ़ घंटा आएगा। सिंप्लीफाई करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, डेढ़ घंटा मिलेगा, क्योंकि ये कितना आएगा, तीन बटे दो, तीन बटे दो मतलब कितना घंटा, डेढ़ घंटा बचेगा। तो सामान्य समय क्या हो गया, डेढ़ घंटा हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, 132, 156 और एक सौ बानवे का म स प मतलब एचसीएफ एक्स है, इन तीनों का एचसीएफ वाई है और इन तीनों का एचसीएफ जेड है, सबसे बड़ा कौन है? तो देखिए एक आपको निकाल के बता रहा हूं, तीन संख्याओं का मौसम निकालना है, तो किन्हीं भी दो संख्या का मौसम पहले निकाल लीजिए। ठीक, भाग विधि अप्लाई कर रहा हूं मैं। 24 आया शेषफल, 24 से वापस से 120, 132 को भाग दिया, 24 पंचे 120, 12 से वापस से 24 को भाग दिया तो 12 दूनी 24, कितना आया 12। अब इस 12 के साथ एक सौ बानवे का वापस से निकालूंगा, 12 एकम 12, 12 छंग बहत्तर, वापस से कितना आ गया 12, मतलब x की वैल्यू कितनी आ गई, 12 आ गई। इसी प्रकार आप इन तीनों का एचसीएफ निकालेंगे तो y मिलेगा, इन तीनों का एचसीएफ निकालेंगे तो z मिलेगा। सबसे बड़ा कौन है देख सकते हैं आप। ठीक, एचसीएफ निकालने का एक और तरीका होता है, तीनों का अलग अलग गुणनखंड निकाल दीजिए और हाईएस्ट कॉमन जो है बता दीजिए। हाईएस्ट कॉमन जो है वही क्या होगा आपका एचसीएफ होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक हजार रुपए प्रति किलोग्राम वाली धातु ए और सात सौ रुपए प्रति किलोग्राम वाली धातु बी को मिलाकर दो अनुपात तीन के अनुपात में एक मिश्र धातु बनाई जाती है। पंद्रह किलोग्राम ऐसी धातु बनाने में कितनी लागत आएगी? देखिए एक हजार रुपए प्रति किलोग्राम और सात सौ रुपए प्रति किलोग्राम को मिला के एक्स रुपए प्रति किलोग्राम वाली मिश्र धातु बनाए हैं आप। यहां पे क्या लिखूंगा मैं, एक्स माइनस सात सौ, यहां पे एक हजार माइनस एक्स, ये क्या बता रहा है, अनुपात। ये आपका मिश्रण का अप्रोच होता है और ये अनुपात आपको प्रश्न में देकर रखा है भाई, कितना, दो अनुपात तीन। एक्स फाइंड कर लीजिए, three x minus twenty one hundred, two thousand minus two x, तो five x equal to forty one hundred, तो एक्स इक्वल टू कितना आया, आठ सौ बीस रुपए प्रति किलोग्राम। मतलब जो मिश्रण बना है उसका एक किलोग्राम का रेट कितना है, 820, तो 15 किलोग्राम का रेट कितना हो जाएगा, 12,300। ठीक, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
बारह पुरुष, ग्यारह महिलाओं और आठ बच्चों में एक हज़ार बीस चॉकलेट बांटी जानी है। प्रत्येक पुरुष, महिला और बच्चा तीन अनुपात तीन अनुपात दो के अनुपात में चॉकलेट पाएगा। पुरुष के हिस्से में कितनी चॉकलेट आएँगी? तो मान लीजिए एक पुरुष के हिस्से में तीन चॉकलेट, तीन के चॉकलेट अनुपात में है तो मान लीजिए तीन के तीन के और दो के। एक पुरुष के हाथ में तीन के, एक महिला के हाथ में तीन के और एक बच्चे के हाथ में दो के। तो बारह पुरुष के हाथ में कितना? बारह इंटू तीन के। ग्यारह महिला के हाथ में कितना? ग्यारह इंटू तीन के। और आठ बच्चे के हाथ में कितना? तो आठ इंटू दो के। टोटल कितनी चॉकलेट है? एक हज़ार बीस। सिंप्लीफाई करिए, छत्तीस के प्लस तैतीस के प्लस सोलह के बराबर एक हज़ार बीस। सिंप्लीफाई करने में कितना मिलेगा? पचासी के बराबर एक हज़ार बीस तो के बराबर एक हज़ार बीस बटे पचासी। कट कर दीजिए सत्रह पचे पचासी, सत्रह छिका एक सौ दो। के की वैल्यू बारह आ गई। के बारह मिल गया तो बता दीजिए कितना चॉकलेट पुरुष को मिलेगा। तो बारह पुरुष प्रत्येक को थ्री के, तो बारह इंटू थ्री इंटू बारह, बारह इंटू छत्तीस, बारह छंग बहत्तर, बारह तिया छत्तीस और सात कितना? तिरालीस, चार सौ बत्तीस। ठीक, चलिए आसान प्रश्न था ये। एक आयताकार पार्क की लंबाई 20 प्रतिशत बढ़ा दी जाती है और इसकी चौड़ाई 10 प्रतिशत घटा दी जाती है। आयताकार पार्क के क्षेत्र में वृद्धि या कमी को ज्ञात कीजिए प्रतिशत में। तो प्रतिशत परिवर्तन का एक फॉर्मूला आप पढ़े होंगे, पहला प्रतिशत प्लस दूसरा प्रतिशत प्लस पहला प्रतिशत इंटू दूसरा प्रतिशत बटा सौ। ठीक, ये प्रतिशत परिवर्तन का फॉर्मूला है। वृद्धि को पॉजिटिव लेना है तो पहला क्या है 20, दूसरा क्या है माइनस का 10, पहला क्या है 20, दूसरा माइनस का 10 बटे सौ। कितना आ जाएगा सिंप्लीफाई करने में, यहां से 10 यहां से 2, तो प्लस में आया मतलब वृद्धि कितने प्रतिशत की, 8 प्रतिशत की। ऑप्शन हो जाएगा इसका सी। सेम ये क्वेश्चन भी अभी देख लीजिए, वैसा ही है। क्वेश्चन नंबर तिरासी, पैंतीस प्रतिशत की कमी और बिक्री में अस्सी प्रतिशत की वृद्धि, तो पहला प्रतिशत माइनस का पैंतीस, दूसरा प्लस का अस्सी, पहला माइनस का पैंतीस और दूसरा प्लस का अस्सी बटा सौ, तो अस्सी में से पैंतीस घटेगा कितना आएगा, पैंतालीस प्लस का आएगा। जीरो से जीरो कैंसिल, पांच सते पैंतीस, पांच दूनी दस, दो चौको आठ, तो सात चौको अट्ठाईस, कितना आ गया सत्रह प्रतिशत।
तो बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला बन जाता है, प्रोसीजर भी है करने का, प्रोसीजर से थोड़ा लेंदी बनेगा। ये बहुत आसान तरीका है। पहला प्रतिशत प्लस दूसरा प्रतिशत प्लस पहला प्रतिशत इंटू दूसरा प्रतिशत बटा सौ। वृद्धि का है तो पॉजिटिव, कमी का है तो नेगेटिव। अगला क्वेश्चन, यदि एक आयताकार बॉक्स की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई पांच अनुपात चार अनुपात तीन के अनुपात में है और इसका आयतन 12,960 घन सेंटीमीटर है, तो आयताकार बॉक्स की लंबाई क्या होगी? तो मान लीजिए लंबाई पांच एक्स, चौड़ाई चार एक्स और ऊंचाई तीन एक्स, तो आयतन क्या हो जाएगा? लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, ये दिया है 12,960। सिंप्लीफाई करिए, साठ एक्स बराबर बारह हजार नौ सौ साठ, तो यहां से x की वैल्यू आ जाएगी 216, सॉरी x क्यूब की वैल्यू 216, तो यहां से x कितना आ गया 6, क्योंकि 216 का घनमूल हो जाएगा 6, x 6 आ गया तो लंबाई हो गई पांच गुणा छह, मतलब कितना 30 सेंटीमीटर। क्लियर है यहां तक? अगला क्वेश्चन, प्रति वर्ष 15 प्रतिशत पर दो वर्ष के लिए एक निश्चित राशि पर सरल और चक्रवृद्धि ब्याज के बीच का अंतर नब्बे रुपए है। एक फॉर्मूला ध्यान रखेंगे, C I minus S I P R square by ten thousand. ये तभी अप्लाई होगा जब समय कितना होगा, दो वर्ष। तो देखिए सी आई और एस आई का डिफरेंस कितना है नब्बे, पी नहीं पता, आर कितना है पंद्रह, दो वर्ष के लिए ही फॉर्मूला अप्लाई होगा, डिवाइड बाई कितना टेन थाउजेंड। सिंप्लीफाई करिए, पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह छिका नब्बे, पांच तिरिका पंद्रह, पांच दूनी दस, तीन दूनी छह, तो यहां से P की वैल्यू कितनी आ जाएगी, चार हजार आ जाएगी, ऑप्शन बी। तो ये फॉर्मूला ध्यान रख सकते हैं, फॉर्मूला नहीं याद है तो प्रोसीजर से करना पड़ेगा जो कि बहुत लेंदी हो जाएगा। ठीक, दो वर्ष के लिए अप्लाई होगा, तीन वर्ष में अप्लाई नहीं होगा। दो पाइप ए और बी क्रमशः 40 और 48 मिनट में एक टैंक भर सकते हैं और एक वेस्ट पाइप प्रति मिनट पांच गैलन खाली कर सकता है। एक साथ तीनों पाइप खोल देने पर टैंक 30 मिनट में भर सकता है। टैंक की क्षमता ज्ञात कीजिए। तो मान लीजिए टैंक की क्षमता है एक्स गैलन, क्योंकि उत्तर भी किसमें पूछा है, गैलन में। टैंक की क्षमता कितना है, एक्स गैलन मान लिया, मतलब ये जो टैंक है इसमें कितना पानी आता है, एक्स गैलन। गैलन एक इकाई है आयतन की। अब देखिए एक मिनट में ध्यान रखेंगे पूरा का पूरा एक्स गैलन को भरने में कितना मिनट लगाता है, 40 मिनट। तो एक मिनट में कितना भरेगा, एक्स बटे चालीस।
यही भरेगा। सिंपल सी बात है, पूरा का पूरा एक्स गैलन 40 मिनट में भर देता है। तो एक मिनट में कितना गैलन भरेगा? एक्स बटे 40 गैलन। पाइप बी एक मिनट में कितना भरेगा? एक्स बटे 48 और पाइप सी जो कि वेस्ट पाइप है, एक मिनट में पाँच गैलन खाली करता है, सीधे सीधे बोल दिया। तो ये एक मिनट में ए का काम, एक मिनट में बी का काम, एक मिनट में सी का काम। एक साथ तीनों पाइप खोल देने पर टैंक 30 मिनट में भर जाता है। तो ये 30 मिनट तक खुले होते हैं तो पूरा का पूरा एक्स गैलन भर जाता है। इसी एक्स की वैल्यू आपको फाइंड करनी है। चलिए सिंप्लीफाई करिए और एक्स की वैल्यू फाइंड कर लीजिए। ठीक, सिंप्लीफाई करेंगे और एक्स की वैल्यू फाइंड कर लेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, एक व्यक्ति पंद्रह हजार चार सौ रुपए में पाँच मेज और नौ कुर्सियाँ खरीदता है। वह मेज को 10 प्रतिशत और कुर्सियों को 20 प्रतिशत लाभ पर बेच देता है। यदि सभी मेजों और कुर्सियों को बेचकर 2080 रुपए का लाभ होता है तो सात कुर्सियों का लागत मूल्य क्या है? अब एक बात समझिए, एक मेज का क्रय मूल्य एक रुपए तो पाँच का, या एक्स मान लीजिए, एक मेज का क्रय मूल्य एक्स तो पाँच का पाँच एक्स, एक कुर्सी का क्रय मूल्य वाई तो नौ का नौ वाई, बराबर कितना? पंद्रह हजार चार सौ। अब मेजों को दस प्रतिशत लाभ पे बेचा तो पांच एक्स में कितना लाभ कमाया? दस प्रतिशत का। और कुर्सियों को बीस प्रतिशत लाभ पर बेचा तो कितना कमाया? नौ वाई का एक सौ बीस प्रतिशत। टोटल लाभ कितना है? दो हजार अस्सी। टोटल लाभ कितना है? दो हजार अस्सी। मतलब क्या हुआ, पंद्रह हजार चार सौ में अगर मैं दो हजार अस्सी को जोड़ दूँ तो सत्रह हजार चार सौ अस्सी ये टोटल विक्रय मूल्य हो जाएगा। ये क्या है? पाँच मेज और नौ कुर्सियों का क्रय मूल्य, और ये क्या है? पाँच मेज और नौ कुर्सियों का विक्रय मूल्य। सिंप्लीफाई करके x और y यहाँ से निकालेंगे। X और y मिल गया, मतलब एक कुर्सी और एक मेज का क्रय मूल्य मिल गया, तो आप यहाँ से सात कुर्सियों का क्रय मूल्य बता सकते हैं। क्लियर है यहाँ तक? ठीक। एक और तरीका है, थोड़ा इक्वेशन छोटा करेंगे तो क्या होगा देखिए। सबसे पहले क्या लिखे, फाइव एक्स प्लस नौ वाई इक्वल टू पंद्रह हजार चार सौ। अब देखिए मेज पर दस प्रतिशत लाभ, मतलब पांच एक्स का कितना, दस प्रतिशत। ये पाँच मेज पर लाभ है और कुर्सियों पर बीस प्रतिशत लाभ, तो नौ वाई का बीस प्रतिशत। ये क्या है, नौ कुर्सियों पर लाभ है, बराबर टोटल लाभ कितना, दो हजार अस्सी।
थोड़ा सा छोटा हो गया इक्वेशन। इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करिए, x और y की वैल्यू फाइंड कर लीजिए। थोड़ा सा छोटा हो गया इक्वेशन, ठीक है। पहले क्या लिखा, 110, 120 और यहां पे इन दोनों का योग लिखा था। दोनों तरीका आपको पता होगा अगर आपने कॉन्सेप्ट सीखा है तो। फालतू के ट्रिक फॉर्मूले रटे हैं तो ये प्रश्न आपसे नहीं बनने वाला था। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, a plus B plus C बराबर आठ, A B plus B C plus C A बराबर एक, तो इसकी वैल्यू पूछा है। अब यहां एक बात का ध्यान रखिए, a plus B plus C बराबर आठ है तो सबसे पहले मैं b plus सी का मान निकाल लूंगा, तो यहां से b plus सी का मान कितना होगा, eight minus A, C plus A का मान निकालूंगा कितना होगा, एट माइनस बी, और a plus B का मान निकालूंगा तो एट माइनस सी। निकाल पाएंगे, सिंपल है ये तो। अब यहां पे वैल्यू पुट कर दीजिए, पुट करता हूं तो BC, B plus C का मान eight minus A plus C A, C plus A का मान कितना, eight minus B plus A B, A plus B का मान कितना, eight minus C plus three A B C. Simplify करिए, यहां कितना बन जाएगा, eight B C, eight B C minus A B C plus eight A C minus A B C plus eight A B minus A B C plus three A B C. अब देखिए A B C, A B C, A B C minus में है, जुड़ेगा और इसके साथ में क्या हो जाएगा, कैंसिल। बचा कितना, eight B C, eight A C, eight A B. Eight common निकाला तो अंदर क्या बचा, A B plus B C plus C A, और A B plus B C plus C A की वैल्यू कितना देकर रखा है, एक, तो उत्तर क्या हो गया, आठ। थोड़े से अच्छे प्रश्न पूछ दिया था जहां पे बहुत दिमाग लगाना पड़ता। अगला क्वेश्चन देखिए, x plus y का whole cube plus eight x minus y का होल क्यूब इक्वल टू क्या दिया है, three x plus a y bracket में three x square plus b x y plus c y square, c minus A plus B का मान ज्ञात करना है। यहां पे कहीं ना कहीं आपको a cube plus B cube का फॉर्मूला अप्लाई करना पड़ेगा, जो कि a plus B A square minus A B plus B square होता है। उसके बाद कंपेयर करना पड़ेगा। बहुत लेंदी है क्वेश्चन। सबसे पहली बात, इसको मैं ऐसा लिख रहा हूं, टू एक्स माइनस वाई इस पूरे का होल क्यूब लिख सकता हूं। चलिए देखिए, x प्लस वाई का whole cube plus two x minus y इस पूरे का होल क्यूब। थोड़ा सा और चेंज कर रहा हूं, x प्लस वाई का whole cube plus two x minus two y का होल क्यूब। अब a cube plus B cube का फॉर्मूला लगा दीजिए, क्या बनेगा, a प्लस बी, तो a प्लस बी ये हो गया a प्लस बी। आगे क्या हो जाएगा, A plus B आगे क्या हो जाएगा भाई यहाँ पे? ए स्क्वायर मतलब x plus y square minus A B तो x plus y into two x minus two y plus two x minus two y का होल स्क्वायर। तो क्या बना देखिए फॉर्मूला लगाने पे a plus b a square minus a b plus b square. Simplify करिए, x और x कितना हो गया? थ्री एक्स, y में टू वाई गया तो माइनस का y बचा। इसको सिंप्लीफाई करिए, a प्लस बी का whole square, a square plus b square plus two a b. इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपको। मल्टीप्लाई करिए, x का टू एक्स में क्या हो गया? टू एक्स स्क्वायर, x का टू वाई में माइनस का टू एक्स वाई, लेकिन बाहर माइनस है, सीधे लिख रहा हूं plus two x y. Y का टू एक्स में क्या हो जाएगा? प्लस टू एक्स वाई, लेकिन बाहर माइनस है तो माइनस टू एक्स वाई लिख दिया। Y का माइनस टू वाई में माइनस का टू वाई स्क्वायर, लेकिन बाहर माइनस है तो प्लस का टू वाई स्क्वायर लिख दिया। A माइनस बी का होल स्क्वायर क्या बनेगा? A square plus b square minus two a b. Simplify करिए, अब कुछ नहीं है इसमें। एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर कितना हो जाएगा? चार और एक पांच, पांच में दो गया कितना बचेगा? तीन एक्स स्क्वायर। तो यहां क्या लिख दूंगा मैं? तीन एक्स स्क्वायर। ये देखिए मैच हो रहा है ना। वाई स्क्वायर को देखिए, यहां पे वाई स्क्वायर है, यहां पे वाई स्क्वायर है और यहां पे वाई स्क्वायर है। समझ पा रहे हैं? ये आपका वाई स्क्वायर है, ये आपका वाई स्क्वायर है और ये आपका वाई स्क्वायर है। तो y square, four y square, two y square कितना हो जाएगा? सेवन वाई स्क्वायर। आगे सिंप्लीफाई करिए, टू एक्स वाई और यहां पे कितना है? एट एक्स वाई, ये तो कैंसिल हो गया, तो two x y minus eight x y कितना हो जाएगा? माइनस सिक्स एक्स वाई। अब कंपेयर कर लीजिए, three x plus a y, तो थ्री एक्स है मतलब ए के प्लेस पे क्या आ गया? माइनस वन। आगे देखिए three x square plus c y square, तो सी के प्लेस पे कितना आ गया? सेवन, और बी के प्लेस पे कितना है? माइनस का सिक्स। ये आ गया A B C. A B C मिल गया। अब सी की वैल्यू कितनी है आपके पास? सेवन, ए की वैल्यू कितनी है? माइनस वन, तो माइनस माइनस हो गया प्लस वन, और बी की वैल्यू कितनी है? माइनस सिक्स, तो एट माइनस सिक्स उत्तर कितना हो गया? दो। इतना लेंदी था ये क्वेश्चन, ठीक। थोड़ा सा कठिन पेपर पूछ लिया है, बहुत सारे लोग CSAT में ही क्वालिफाइड नहीं हो पा रहे हैं, तो जो हल्के में लिए थे CSAT को, उनको समझ में आ गया है कि अब CSAT भी पढ़ना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एक बेलनाकार स्तंभ का वक्र पृष्ठ तल दो वर्ग मीटर है, तो वक्र पृष्ठ होता क्या है? टू पाई आर एच, ये कितना दिया है? दो तो यहां से पाई आर एच कितना मिल जाएगा? 132, समीकरण नंबर एक। इसका आयतन दिया है, आयतन कितना होता है? पाई आर स्क्वायर एच, कितना दिया है? 924।
ये हो गया समीकरण नंबर दो। अब आप क्या करिए, h की वैल्यू उठाइए यहाँ से यहाँ पुट कर दीजिए। तो h की वैल्यू कितना हो जाएगा? 132 बटे पाई आर बराबर 924। पाई से पाई कैंसिल, r से r कैंसिल, तो r बराबर 924 बटे 132। कितने बार जाएगा ये? सात बार जाएगा क्या? सात दूनी चौदह, सात त्रिका इक्कीस, एक बाईस, सात एकम सात दो नौ, तो r की वैल्यू कितनी आ गई? सात। R सात आ गया। अब किसी भी इक्वेशन में पुट करिए, इसी में कर लीजिए। R सात है, पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, आर सात है तो h की वैल्यू यहाँ से मिल जाएगी, कितना हो जाएगा? बाईस छिका एक सौ बत्तीस, तो आर सात हो गया, एच छह हो गया। व्यास और ऊंचाई का अनुपात पूछा था, तो व्यास कितना हो जाएगा? चौदह और ऊंचाई छह, तो अनुपात क्या हो गया? सात अनुपात तीन। बहुत लोग इसका उत्तर सात अनुपात छह लगा दिए हैं। व्यास बोला था तो व्यास कितना हो जाएगा? चौदह। ठीक, अगला क्वेश्चन देखिए, त्रिभुज एबीसी में, ये अच्छा प्रश्न है, ज्योमेट्री का प्रश्न यहाँ पे दे दिया है, कभी नहीं पूछता ज्योमेट्री। कोण ए दिया है आपको 48 डिग्री, ये दिया है आपको 48 डिग्री। कोण बी और कोण सी के द्विभाजक, ये देखिए कोण बी और कोण सी का जो द्विभाजक है, द्विभाजक का मतलब ये दोनों कोण बराबर, ये दोनों कोण क्या होंगे? बराबर। इसको बोल दिया है वो आई, और बोला क्या है? कोण बी आई सी का मान, कोण बी आई सी का मान पूछा है। अब देखिए अगर मैं त्रिभुज बी आई सी की बात करता हूँ तो यहाँ पे कोण B I C plus कोण I C B plus कोण C B I equal to कितना लिखूँगा? 180। समझ पा रहे हैं? ये वाला कोण लिया हूँ, ये वाला कोण और ये वाला कोण, इन तीनों का योग कितना? 180। कोण बी आई सी मेरे को चाहिए, कोण आई सी बी, ये देखिए आई सी बी ये कोण पूरे का क्या होगा? आधा, कोण सी का आधा लिख सकता हूँ, पूरे कोण का आधा, क्योंकि बाइसेक्ट कर रहा है। कोण सीबीआई, सीबीआई कितना लिखूँगा? कोण बी बाई टू बराबर कितना? 180। अब देखिए क्या होगा, यहाँ से कोण बी प्लस कोण सी बाई टू बराबर 180। अब एक बात यहाँ पे आपको यह समझना है कि कोण बी प्लस कोण सी को मैं 180 माइनस कोण ए लिख सकता हूँ। क्यों लिख सकता हूँ? क्योंकि बड़े वाले त्रिभुज को देखेंगे तो तीनों कोणों का योग कितना? 180 डिग्री। तो कोण बी प्लस कोण सी बराबर कितना लिख दिया? 180 माइनस कोण ए बराबर कितना? 180।
अब आपको समझ में आ गया होगा कि कोड ए क्यों देकर रखा है। कोड ए की वैल्यू पुट कर दीजिए तो यहाँ से कोड बी आई सी आपको मिल जाएगा। कितना आएगा? 180 में 48 घटा दीजिए, 132, 180 में छियासठ घटा दीजिए, आपको उत्तर मिल गया कितना? 114 डिग्री, ऑप्शन सी। तो ऐसे क्वेश्चन पूछा यार, कहाँ से बनेंगे एग्जाम में? या तो सिलेबस में लिख दे वो कि ज्योमेट्री भी पूछेगा, ज्योमेट्री पूछा भी तो ऐसा क्वेश्चन पूछा। अब तो मेंस में भी ज्योमेट्री हटा दिया है, अगर मेंस में भी होता तो भी आपके दिमाग में चलते रहता कि ज्योमेट्री पूछा है, बना लेंगे क्योंकि मेंस में पढ़े हैं। मेंस में भी नहीं है ज्योमेट्री, उसके बाद प्री में इतना टफ क्वेश्चन पूछने का कोई औचित्य नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिए, हरि और मोहन एक काम क्रमशः 20 और 25 दिनों में कर सकते हैं, तो एक दिन में कितना काम करेंगे? एक बटे बीस प्लस एक बटे पच्चीस। कितने दिन तक काम किए? 10 दिन तक काम किए, तो 10 दिन में इतना काम करेंगे। सिंप्लीफाई करिए तो 10 दिन का काम आ गया आपके पास कितना? नौ बटे दस काम। बचा कितना काम? तो एक से घटा दीजिए तो बचा कितना? एक बटे दस काम। इस बचे काम को कितने दिन में पूरा करता है? तीन दिन में। मतलब ये जो एक बटे दस काम बचा है इसको तीन दिन में पूरा करता है कौन? श्याम। तो एक काम को कितने दिन में करेगा? तीस दिन में करेगा। तो उत्तर क्या हो गया? डी हो गया। ठीक, अगला क्वेश्चन देखिए, नीचे दिए गए प्रश्नों में प्रत्येक प्रश्न में तीन कथन शामिल हैं। आपको प्रश्न और कथनों का अध्ययन करना होगा और यह तय करना होगा कि प्रश्न का उत्तर देने के लिए कौन सा या कौन से कथन आवश्यक हैं। अर्णव की वर्तमान आयु कितनी है? पांच वर्ष पूर्व अर्णव की उम्र उसके बेटे के उस समय की उम्र से दुगनी थी, तो केवल वन से तो मिल नहीं सकता। अर्णव और उसके बेटे की वर्तमान उम्र ग्यारह अनुपात छह के अनुपात में है, केवल दो से भी नहीं मिल सकता, लेकिन आप इन दोनों को मिलाएंगे तो उत्तर मिल जाएगा। इन दोनों को मिलाएंगे तो उत्तर आपका मिल जाएगा, क्योंकि पांच वर्ष पहले, पांच वर्ष पहले आप बेटे की उम्र अगर x मानते हैं तो अर्णव की उम्र कितनी हो जाएगी? टू एक्स। वर्तमान में अगर मैं बोलूं तो वर्तमान में x प्लस पांच बेटा हो गया और टू एक्स प्लस पांच कौन हो गया? अर्णव हो गया। और इन दोनों की वर्तमान आयु का अनुपात ग्यारह अनुपात छह दिया है, तो two x plus five x plus five, ये अनुपात कितना? ग्यारह अनुपात छह। तो यहां से x फाइंड कर सकते हैं, मतलब आप इन दोनों से x की वैल्यू, x मिल गया तो अर्णव मिल जाएगा। अब देखिए थर्ड वाले को, अब से पांच वर्ष बाद अर्णव और उसके बेटे की उम्र का अनुपात बारह अनुपात सात हो जाएगा। किसी भी दो से आप फाइंड कर सकते हैं, कोई भी दो। जनरली आप एज रिलेटेड प्रॉब्लम्स पढ़ते हैं चैप्टर को, तो दो स्टेटमेंट होते हैं, दो कंडीशन होती है ताकि आप उम्र को निकाल पाएं। तो किसी भी दो को आप सॉल्व करके अर्णव की उम्र बता सकते हैं। धारा की गति क्या है? स्थिर पानी में नाव की गति, स्थिर पानी में नाव की चाल को मैं यू बोलता हूं, ये दिया है आपको।
नाव बहाव की दिशा में, बहाव की दिशा में नाव की चाल हो गई u प्लस we, ये 11 दिया है आपको। इन दोनों का यूज़ करके आप धारा की गति बता सकते हो। U की वैल्यू पुट कर दो तो v मिल जाएगा। कितना आ रहा है मतलब ही नहीं मेरे को। थर्ड वाले को देखो, स्थिर जल एवं बहाव की दिशा में नाव की रफ्तार का अंतर, तो अंतर हमेशा बड़ा माइनस छोटा होता है। तो बहाव की दिशा में रफ्तार होगा u प्लस we और स्थिर जल में u, ये दोनों का अंतर कितना है थ्री, तो u से u कटा तो v सीधे सीधे कितना मिल गया थ्री, मतलब वन एंड टू से मिल गया एक साथ, अथवा सिर्फ़ तीन से मिलेगा। तो ऑप्शन क्या हो गया, डी हो गया। अगला देखिए पाई चार्ट दिया है प्रश्न संख्या तिरानवे और चौरानवे के लिए। पाई चार्ट का अध्ययन कीजिए तथा प्रश्न संख्या तिरानवे और चौरानवे के उत्तर दीजिए। एक एमबीए कार्यक्रम में विभिन्न क्षेत्रों में विशेषज्ञता के संदर्भ में छात्रों का ब्रेकअप डिग्रीवार, छात्रों की कुल संख्या दिया है इक्कीस सौ। अब देखिए डिग्री में दिया है मतलब 360 डिग्री की वैल्यू कितनी हो गई 2100। बोला है ई में विशेषज्ञता प्राप्त छात्रों की संख्या 97.2 डिग्री की वैल्यू पूछा है, तो एक डिग्री की वैल्यू 2100 बटे तीन सौ साठ, तो 97.2 डिग्री की वैल्यू 2100 बटे तीन सौ साठ इंटू नाइन्टी सिंप्लीफाई कीजिए, कट करिए इसको, किससे हो जाएगा दो से अट्ठारह, एक सौ पांच, और किससे हो जाएगा तीन से हो जाएगा, तीन छक अट्ठारह, ये कितना पैंतीस। अब किससे हो जाएगा छह से हो रहा है क्या ये, छह कम छह, छह छंग छत्तीस, छह दूनी बारह। अब मल्टीप्लाई कर दीजिए पैंतीस गुणा सोलह दशमलव दो को, तो आपको मिल जाएगा ई में विशेषज्ञता प्राप्त छात्रों की संख्या। अब सी में विशेषज्ञता प्राप्त छात्रों की संख्या निकाल लीजिए, मतलब बहत्तर डिग्री की वैल्यू, तो बहत्तर डिग्री की वैल्यू आप निकाल सकते हैं इक्कीस सौ बटे तीन सौ साठ इंटू कितना लिख दीजिए बहत्तर, तो छत्तीस दूनी बहत्तर, चार सौ बीस, और यहां पे सिंप्लीफाई करेंगे तो आपको मिल जाएगा। देख लीजिए कितने प्रतिशत अधिक है, प्रतिशत वृद्धि तो बता ही सकते हैं, सिंप्लीफाई करेंगे और देख लेंगे कितने प्रतिशत अधिक है। चलिए करके बता दे रहा हूं, 16.235, पांच दूनी दस, पांच छिका तीस और एक इकतीस, पांच एकम पांच और तीन आठ, ठीक, तीन दूनी छह, तीन छक अट्ठारह, तीन एकम तीन और एक चार, पांच सौ सड़सठ ये आया। अब बताना है 420 से कितने प्रतिशत अधिक है पांच सौ सड़सठ, तो कैसे निकालेंगे? कुल वृद्धि क्या पूछा है आपसे, प्रतिशत वृद्धि, तो कुल वृद्धि 10 में सात गया तीन, ग्यारह में छह गया पांच, सॉरी उल्टा हो रहा है देखिए, सात में जीरो सात, छह में दो चार, पांच में चार एक, डिवाइड बाई प्रारंभिक मान 420 इंटू कितना 100, कट कर दीजिए, देखिए कहां पे क्या कट हो रहा है, जीरो से जीरो, दो दूनी चार, दो एकम दो, दो पंचे दस, इक्कीस से कटेगा क्या सात बार, सात पच्चे पैंतीस परसेंट।
एक्यूरेट आंसर आ रहा है बिल्कुल। थोड़ा सा कैलकुलेशन था, स्पीड होगी तो काम चल जाएगा। ए और बी में विशेषज्ञता प्राप्त छात्रों की संख्या सी और डी में विशेषज्ञता प्राप्त छात्रों की संख्या से एक्स ज़्यादा है, जो निम्नांकित के बीच हैं। तो ए और बी में देखिए तो ए और बी में अगर देखूँ तो इकसठ दशमलव दो, पचहत्तर दशमलव छह कितना आ जाएगा? एक सौ छत्तीस दशमलव आठ। तो एक डिग्री की वैल्यू आपने निकाली थी इक्कीस सौ बटे तीन सौ साठ, तो एक सौ छत्तीस दशमलव आठ डिग्री की वैल्यू इक्कीस सौ बटे तीन सौ साठ इंटू एक सौ छत्तीस दशमलव आठ। ये मिल जाएगा आपको सीधे ए और बी में मिला के। कट करिए बारह, ये कितना? सत्तर। यहाँ कट करिए बारह एकम बारह बारह एकम बारह बारह चौको अड़तालीस, सात चौको अट्ठाईस, सात एकम सात दो नौ, सात एकम सात सात सौ अंठानवे हो गया। सात चौको अट्ठाईस, सात एकम सात दो नौ, सात एकम सात। अब बोला सी और डी में, तो सी और डी में देखिए कितना हो जाएगा, बहत्तर और चौवन, एक सौ छब्बीस। तो एक सौ छब्बीस डिग्री की वैल्यू बता दीजिए, इक्कीस सौ बटे तीन सौ साठ इंटू एक सौ छब्बीस, तीन से कट करिए बारह, यहाँ कितना सत्तर, तीन से कट करिए चार, यहाँ कितना पैंतीस। ठीक, कुछ गड़बड़ है क्या? जोड़ेंगे कितना आएगा सी और डी को, चार और दो छह, सात और पांच बारह, एक सौ छब्बीस डिग्री की वैल्यू कितनी हो जाएगी, इक्कीस सौ बटे तीन सौ साठ इंटू एक सौ छब्बीस, तीन सत इक्कीस, तीन एकम तीन, अच्छा तीन एकम तीन, तीन दूनी छह, तीन चौको बारह, यहाँ पे गड़बड़ हो गया देखिए, दो से कट किया था तो दो छीका बारह होगा, यहाँ पे दो छीका बारह पैंतीस हो जाएगा, छह एकम छह, छह दूनी बारह, ऐसा आएगा, पैंतीस इंटू इक्कीस। सिंप्लीफाई कर लीजिए, पांच तीन दो पंचे दस, दो तिरका छह और एक सात, सात सौ पैंतीस। तो सात सौ अंठानवे में से सात सौ पैंतीस को घटा दीजिए, कितना आया तिरसठ, जो कि साठ और पैंसठ के बीच में है, बन जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। पंचानवे और छियानवे के लिए निर्देश आपको दिया है, निम्नलिखित बार ग्राफ का अध्ययन कर प्रश्न संख्या पंचानवे और छियानवे के उत्तर दीजिए। ए बी सी डी ई विद्यालय में लड़के और लड़कियों की कुल संख्या, ये जो बता रहा है ए बी सी डी और ई, देखिए ये जो आपका इंफॉर्मेशन दिया है वो इसके लिए दिया है और ये इंफॉर्मेशन इसके लिए दिया है। पहला वाला बता रहा है लड़के और लड़कियों की कुल संख्या और दूसरा वाला बता रहा है लड़के और लड़कियों की संख्या में अंतर। मतलब विद्यालय ए में अगर मैं बात करता हूं लड़के और लड़कियों की कुल संख्या 1800 है, जबकि विद्यालय ए में लड़के और लड़कियों की संख्या का अंतर कितना है 350। इस प्रकार का इंफॉर्मेशन दे रहा है। विद्यालय सी के लड़कों की संख्या उस विद्यालय के कुल विद्यार्थियों की संख्या का कितना प्रतिशत है।
तो विद्यालय सी में लड़कों की संख्या, तो सबसे पहले विद्यालय सी की बात करते हैं। तो विद्यालय सी में लड़के और लड़कियों की संख्या का योग कितना है? 2000, जबकि लड़के और लड़कियों की संख्या का अंतर कितना है? 500। अब देखिए जोड़ दीजिए तो टू बी इक्वल टू कितना हो गया? 2500, तो बी कितना हो गया? 1250। मतलब विद्यालय सी में लड़के कितने हैं? 1250 और कुल विद्यार्थी कितने हैं? 2000। तो 1250 2000 का कितना प्रतिशत है ये पूछा है आपसे, कितना आएगा? बासठ दशमलव पांच प्रतिशत। सिंप्लीफाई करेंगे तो आपको मिलेगा बासठ दशमलव पांच प्रतिशत, ऑप्शन सी। विद्यालय बी के लड़कों और विद्यालय डी की लड़कियों का अनुपात क्या है, बता पाएंगे आसानी से। क्वेश्चन संतानवे देखिए, त्रिभुज ए बी सी में मान लीजिए ऐसा कोई त्रिभुज है, त्रिभुज A B C, A B और ए सी भुजाओं के बिंदु इस प्रकार हैं, ए बी और ए सी भुजाओं के बिंदु इस प्रकार हैं कि डी ई बी सी के समानांतर है। ये देखिए, ये डी जो है और ये ई है, ये डी ई जो है वो बी सी के क्या है? समानांतर है, ये दिया है आपको। यदि ए डी अनुपात डी बी, मतलब ये थ्री के, इसको मान लिया फोर के, तो समलंब चतुर्भुज डी ई सी बी, ये देखिए ये जो डी ई सी बी बन रहा है समलंब चतुर्भुज, समलंब चतुर्भुज मतलब दो भुजा समानांतर और दो भुजा प्रतिच्छेदी, और त्रिभुज ए डी ई, ये देखिए त्रिभुज ए डी ई के क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा। चलिए समझते हैं क्या होगा यहाँ पे। एक बात समझिए, ये त्रिभुज और ये त्रिभुज समरूप त्रिभुज बन रहे हैं, सिमिलर ट्रायंगल बन रहे हैं। क्यों बन रहे हैं? क्योंकि कोण बी कोण डी के बराबर, कोण ई कोण सी के बराबर और कोण ए क्या है? कॉमन है। मतलब मैं लिख सकता हूं यहां पे त्रिभुज ए बी सी समरूप है त्रिभुज ए डी ई के। क्लियर है यहां तक? त्रिभुज ए बी सी समरूप है त्रिभुज ए डी ई के। जब ऐसा होता है तो क्या लिख सकते हैं आप? एरिया ऑफ त्रिभुज ए बी सी बटे एरिया ऑफ त्रिभुज ए डी ई। समझ पा रहे हैं क्या बोल रहा हूं? जब दो त्रिभुज सिमिलर होते हैं तो दोनों के जो एरिया है इसका अनुपात क्या लिख सकता हूं मैं? ए बी बटे ए डी के बराबर, इसके वर्ग के बराबर। तो जब दो त्रिभुज सिमिलर होते हैं, समरूप होते हैं, तो उनके क्षेत्रफलों का अनुपात, क्षेत्रफलों का अनुपात उनकी भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है। यह है थ्योरम।
अब देखिए ए बी कितना हो जाएगा? सेवन के तो यहाँ लिख देता हूँ सेवन के का स्क्वायर। एडी कितना हो जाएगा? थ्री के तो यहाँ कितना लिख दिया? थ्री के का स्क्वायर। तो ये हो गया आपका कितना? उनचास के स्क्वायर बटे नौ के स्क्वायर। कितना आया? उनचास बटे नौ आ गया। उनचास बटे कितना आ गया? नौ। अब एक बात समझिए, ये उनचास बटे नौ क्या आया है? एरिया ऑफ़ त्रिभुज एबीसी, एरिया ऑफ़ त्रिभुज एडीई। तो मैं यहाँ से मान सकता हूँ कि एरिया ऑफ़ त्रिभुज एबीसी, इसको मान लिया कितना? उनचास एक्स। और यहीं से मान लिया मैं एरिया ऑफ़ त्रिभुज ए डी ई, ये कितना हो जाएगा आपका? नाइन एक्स। मान सकता हूँ क्योंकि अनुपात मिल गया है तो मान सकता हूँ। अब मेरे को चाहिए क्या? डी ई बी सी, ये समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल। अब देखिए पूरे त्रिभुज के क्षेत्रफल में से ए डी ई के क्षेत्रफल को माइनस कर दूँगा, मतलब उनचास एक्स में से नौ एक्स को माइनस कर दूँगा तो चालीस एक्स बचेगा। ये चालीस एक्स क्या होगा? समलंब चतुर्भुज डी ई बी सी का क्षेत्रफल। तो समलंब चतुर्भुज डी ई बी सी का क्षेत्रफल मेरे को मिल गया कितना? चालीस एक्स। और त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल मेरे को पता है कितना? नाइन एक्स। तो x और x कैंसिल हो गया तो उत्तर कितना हो गया? चालीस बटा नौ। तो इस क्वेश्चन को आप चाहें तो विलोपित करवा सकते हैं क्योंकि उल्टा लिख दिया है, ये नौ बटा चालीस लिख दिया है। एक्चुअल में कितना होगा ये? चालीस बटा नौ होगा। क्लियर है? तो चाहे तो इसको विलोपित आप करवा सकते हैं क्योंकि इसका उत्तर होगा चालीस बटा नौ। ये देखिए नौ बटा चालीस लिखा है, ऊपर क्या बोला है? समलंब चतुर्भुज, और नीचे क्या बोला है? त्रिभुज। तो आपकी मर्जी है, चाहे तो विलोपित करा दीजिए। एक बल्लेबाज 16 पारियों में एक निश्चित औसत से रन बनाता है, तो मान लीजिए 16 पारियों में उसका औसत है एक्स रन का, तो कुल रन कितने हो गए? 16 एक्स। सत्रहवीं पारी में वह 102 रन बनाता है, सत्रहवीं पारी में 102 रन, जिससे उसका औसत चार रन बढ़ जाता है। तो उसका औसत कितना रन बढ़ गया? चार रन मल्टीप्लाइड बाई सत्रह लिख दिया, तो ये हो गया सत्रह पारियों में कुल रन, और ये भी क्या है? सत्रह पारियों में कुल रन है। सिंप्लीफाई कर लीजिए, sixteen x plus one zero two, seventeen x plus sixty eight, तो यहाँ से x की वैल्यू क्या निकल जाएगी? सिंप्लीफाई करेंगे तो x की वैल्यू निकलेगी चौंतीस। चौंतीस हो गया पुराना एवरेज, नया क्या हो जाएगा? चौंतीस प्लस चार, तो नया एवरेज हो जाएगा कितना? अड़तीस, ऑप्शन डी। अगला देखिए पाई चार्ट दे दिया है। प्रश्न संख्या निन्यानवे और सौ के उत्तर देने के लिए निम्नलिखित पाई चार्ट और सारणी का अध्ययन करें। एक विश्वविद्यालय के विभिन्न क्षेत्रों में भर्ती किए गए विद्यार्थियों की कुल संख्या पांच हजार है। MBA, B pharma, fashion designing, hotel management, अर्थशास्त्र और इंजीनियरिंग। अब देखिए यहाँ पे लड़कों की संख्या का प्रतिशत दे दिया है। विद्यार्थी मतलब लड़के प्लस लड़की, अब अगर बात करूं जैसे एमबीए की, तो एमबीए में पांच हजार का बारह परसेंट विद्यार्थी हैं और उसका छप्पन परसेंट क्या है, लड़के हैं। बचे कितने, चौवालीस परसेंट लड़कियां। इस प्रकार से निकालना है। तो फैशन डिजाइनिंग की लड़कियां देखते हैं, फैशन डिजाइनिंग, तो फैशन डिजाइनिंग मतलब कितना, पांच हजार का चौदह प्रतिशत, पांच हजार का चौदह, ये क्या हो गया फैशन डिजाइनिंग में कुल बच्चे, और इसमें लड़कियां कितनी हो जाएंगी, चूंकि पैंसठ प्रतिशत लड़के हैं तो बची कितनी, पैंतीस प्रतिशत, ये हो गई लड़कियां। तो सीधे ऐसा लिखेंगे, ये क्या बताएगा, फैशन डिजाइनिंग में लड़कियों की संख्या और होटल मैनेजमेंट की लड़कियों की संख्या के बीच कितने का अंतर है। होटल मैनेजमेंट देखिए सोलह परसेंट, तो पांच हजार का सोलह परसेंट, ये होटल मैनेजमेंट में कुल विद्यार्थी बहत्तर परसेंट लड़के हैं तो इसका अट्ठाईस परसेंट लिखता हूं क्या हो जाएंगी लड़कियां। इन दोनों का डिफरेंस आपको बताना है। तो जब डिफरेंस निकालेंगे तो पांच हजार कॉमन है, नीचे सौ इंटू सौ क्या है कॉमन, चौदह इंटू पैंतीस माइनस सोलह इंटू अट्ठाईस। सिंप्लीफाई करिए इसको, सात कॉमन और निकाल दीजिए, तीन जीरो से तीन जीरो काट दीजिए, पांच एकम पांच, पांच दूनी दस, एक बटे दो हो गया। यहां से चौदह कॉमन निकल रहा, चौदह को कॉमन निकाल दीजिए तो पैंतीस माइनस बत्तीस हो गया, दो सते चौदह, तीन सते कितना हो गया इक्कीस। सिंप्लीफाई कर लेंगे आप लोग। बी फार्मा की लड़कियां इंजीनियरिंग के लड़कों की तुलना में कितने प्रतिशत कम है? तो बी फार्मा की लड़कियां कैसे निकालेंगे देख लीजिए। बी फार्मा पंद्रह परसेंट, तो पांच हजार का पंद्रह परसेंट। लड़कियों की बात किया है, चौवालीस परसेंट लड़के हैं तो लड़कियां कितनी हो गई, छप्पन परसेंट हो गई, छप्पन परसेंट तो होंगी। दो जीरो तीन जीरो कैंसिल, पांच एकम पांच, पांच दूनी दस, पंद्रह इंटू अट्ठाईस, पंद्रह आठ एक सौ बीस, पंद्रह दूनी तीस, दस चालीस और दो बयालीस, चार सौ बीस। तो ये हो गई बी फार्मा की लड़कियां। इंजीनियरिंग के लड़के, अब इंजीनियरिंग कितना है देखिए पच्चीस परसेंट, तो पांच हजार का पच्चीस परसेंट। लड़के कितने हैं इंजीनियरिंग में अस्सी, तो इसका कितना अस्सी परसेंट। दो जीरो दो जीरो, ये दो जीरो, ये दो जीरो, पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस इंटू आठ, आठ पंचे चालीस, आठ दूनी सोलह और चार बीस, आठ एकम आठ दो दस, एक हजार। तो बोला क्या है, बी फार्मा की लड़कियां इंजीनियरिंग के लड़कों की तुलना में कितने प्रतिशत कम है, मतलब एक हजार से चार सौ बीस कितने प्रतिशत कमी है, तो पांच सौ अस्सी बटे एक हजार इंटू सौ कितना आया 58 परसेंट, ऑप्शन बी। इस प्रकार से आपको सॉल्व करना था, आपका CSAT आराम से क्वालिफाइड हो जाता, लेकिन थोड़ा सा कठिन आ गया तो बहुत सारे बच्चों को दिक्कत हुई है। आशा करता हूं आपको क्वेश्चन समझ में आए होंगे। कहीं पे अगर कोई दिक्कत है तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।